लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करेंदे आइकन को सब्सक्राइब करेंट्स कि लिएकर अल्ट्रास तरी अल्ट्रा चनल्ट्राइब करेंजर प्रेस करेंशब करें और आइक इंच झाल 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 भाई साब यह पता बता हैंगे इतनी क्या बात कर रहा हूँ छोटू देख तो कौन है रेसकी तो तू है गोड़ मॉर्निंग सार यहां पे इंजियर वायन राम परसाद नाम का कोई आद्मी है क्या आँ इंजे नाहेल राम परसाद यहां पर यहां पर एसका नाम का कोई आद्मीं नहीं रहा था अरे यही पर बोला था उसने मेरा दिमाघ खराब कर दिया आप एक बार देख लीजे ना यह कौन साथ मं है जो दिमाग खरब कर दिया चल के देखते हैं रहे चल बाल करनी में ऐसार अरे राम परसाद राम परसाद को नहीं को है और तुम कोन आओ उनका फ्रेंड हूं सरण बच्पन में हम लोग गाउं में एक साथ पड़े लेखें सर बोटियां भी खेलते थे मैंने आने की खवर उन्हें पहले ही दे दी थी यह देखिए सर उन्हें का एड्रेस है ना अरे बापे एड्रेस तो ठीक है चोटू इस फ्लैट में कोई इंजेन ओईल राम पर साथ रहत अरे इंजेनायल तुम वहाँ परो तुमेंचे लेने के लिए इस्टेशन पर क्यों नहीं आया मैंने तुम्हें पहले खबार नहीं की थी क्यों बैसनी तेरे नाम राम परसाथ है काली राम परसाथ नहीं इंजेनायल राम परसाथ इतना घटिया नाम रखता है चित चल रह है अजाओ हलो कम ओन इन किया हुआ तोहमे है तरश कर। हो यू कर भूद है दो कि शहर कूलु guy का लेकर लेकिन लिफ पीट में रचला के लिए फॉल के खाल का फमाल लिफ्ट में अकेली ना किसे शहर में जाता अरे यह अपना गाउं नहीं है यार शहर है पहले यहां कैसे रहने वो सिख लो मेरी इज़त का भाजी पाला करती है चला आजा इसका नाम रियास है कंप्यूटर इंजिनियर है हाई नमस्ते है और यह है छोटू फ्लैट डिसी का है चॉकलेट चे यह क्या माफ कीजे मैं सिग सिग्रेट और चॉकलेट के बारे में इस गाउं माले को पता भी नहीं चलता है रियास यह मेरा बच्पन का दोस्त है यार नाम सोनु है मेरे गाउं का है यार अरे यार अचानक से इस रूम में अजीब से खुश्बू कहां से आ रही है मैं बालों में तेल लगा कर राया है यह यह जाकर रेस्ट कर लो चल अरे यार यह यह जब तरी वज़े से वह है चल अन्दर जा क्या है यार कौन है वह बताय था ना यार बच्पन का दोस्त है अपने साथ वह गया है जब तक नौकरी नहीं मिलती साथ ही रहेगा देख उसे नौकरी चाहिए तो मैं दिला दूँगा लेकिन यहार रहने के लायक नहीं है वो उसकी सूरत तो देखो ज़रा उसके तेल की बदबू सुनकर तिमाग ख़रा वो रहा है उसे यहां से जाने को बोलो अभी नहीं यार उसे देखकर ऐसा लगता है इनो सेंट आफ इंडिया की तरह दिखाई दे रहा है जगा देदो तो यहां रहकर हमारे घर का सारा काम कज कर लेगा वो वो नौकरी कर पायागा या नहीं यह तो पता नहीं लेकिन हम अपने घर का सारा काम करवा सकते हैं अरे सोनू आज से तेरी लाइफ दोस्स, सुपर हीट सुपर है सुनिये कहिए अपो क्या काम है यहाँ सेड़ जी कहां बैठते है सेड़ जी, ओ हो एम जी यहाँ से सीधे जाकर लिफ्ट गूंग जाए जी चेक दफाल इमेड़ेटली येस, वाट केन आई दो फॉर यू क्या चाहिए तुम से पूछ रहा हूं भाई मैं आपके पास काम मांगने आया हूं सर काम तुमें, क्या काम कर सकते हो तुम पेंटिंग करता हूं सर, ये देखी मेरी पेंटिंग्स, देखिए सर हलो शांती वाट अ सप्राइज सुनो आज रात को मिलते हैं तुम अपने घर में ही मेरा इंतजार करना ओके बाई हाँ, तुम्हें क्या कह रहा था? हाँ, तुम्हारे जॉब के बारे में तुम आज से ही जॉब जॉइन कर सकते हो सर, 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 सर सर, आप बहुत अच्छे हैं सर मैं आपकी महरबानी कभी नहीं भूलूँगा मैंने तुम्हारी पेंटिंग देखकर तुम्हें कान दिया है इसमें इतना खुश होनी की ज़रूत नहीं है इतनी बड़ी कंपनी में अच्छी नौकरी दी आप तो मेरे लिए भगवान के समान है सर अरे ये तो कुछ नहीं है दोस्त अभी तुम्हें बहुत उपर तक लेकर जाना है कि अगाओं वाले उसकी बाद तुम्हारी समझ में नहीं आई ना वह गुंगा बात नहीं कर सकता सुन भी नहीं सकता है सारा सिस्टम खराब है उसका वह पूछ रहा है कि तुम इतने दुख्री क्यों हो गाओं की मेरे अपना कोई भी नहीं है इसलिए अच्छा कलाकार बनने के लिए शहर में आया था लेकिन कभी सोचा भी नहीं था कि यहां साड़क पर पैंटिंग करनी पड़ेगी बड़े भाईया मैं भी बड़ा क्रिकेट प्लेयर बनना चाहता था सचीन तेंदूल की तर है महंदर सिंग की तर है लेकिन हारकर मैं पेंटर बन गया हूँ कोई बात नहीं फिर भी वाई ड्रस मेंडन कर रहा हूँ सुनो यह होडिंगी मेरा क्रिकेट ग्राउंड है एक कलर का डिपा क्रिकेट का बॉल है यह ब्रश क्रिकेट पैठ है यह बात नहीं कर सकता इसलिए मैं पैर हूँ इसके बारे में सोच के दुखी मत हो भाईया ओकुंगा है लेकिन लड़कियों को फिशें में मस्ता अदमी बाड़ा खिलाड़ी है क्यों भाईया यकीन नहीं हो रहा ना यही तो गोलमाल है शेयर की लड़कियों को लड़के जरूरी नहीं है स्टाइलिस टॉकिंग जरूरी है है हेलो बर्दर टॉकिंग कहते ही हवाई जाज को कियो देख रहे हो उसमें की लड़की हमको नहीं पड़ेगी लेकिन पहले काम करो यार काम करते हैं पेंडिंग को पटाने चले लड़की कि वह देखो वह लोग आ गए हैं चलो भाई सब्सक्राइब क्यों वाई गुल्दस्ता लेकर आएं तेरे लिए नहीं है देदी बेटिक श्वेता के लिए कहां है श्वेता कहां है वहां देखो हमारी श्वेता कहां है वह फर्स टाइम इंडिया ही ना सब कुछ नया लग रहा होगा वो सब ठीक है यार यह में ले लोग यमपी लोग जीत जाने के बाद नासते वे बजाते वे जूटे वादे करते हैं और हम इंदुस्तानियों को बेवकूप बनाते हैं हुआ है रेश्व हुआ है अलोग प्लीज प्लीज कम सुन मंढ़ी है ना-प्र आपने दोस्टों से इंटरीज़़ाता हूं यह ही इस रियास, है कम्प्यूटर इंजीनियर्स वाकिं इन आइडलों इस में रिष्मा hellu हॉ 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 क्टिया इस मिस्टर चोटु हलो एसे के दिख रहाँ है धर आजा ना आज ना मेरे रूम में एसी और नरम करते हैं वही पर चलते हैं ना सोनु कहा है यार है सोनु इधर अरे आना यार इन सब से मिलो है सोनु सबके लिए कॉफी लेओ जल्दी से लेओ यार जाओ लेओ लेओ कॉफी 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 अगई ऐसे क्या देख रहा है बाई कॉफी पिलाना सबको दो यार दो ना ये लीजी कॉफी एई आज तुम्हारा प्रोग्राम क्या है आप ये कॉफी लीजी हम बिलेंगे तुम यह से जाओ हां जाओ जाओ का ना ये सनी कौन है वो तुम्हारा फ्रेंड है क्या हमसे मिला है क्यों नहीं हां दोस्त है उसके गले में तावी इस कानों में बाली बहुत बुरा लग रहा था शिट उसमें से कितनी गंदी बदबु आ रही थी ना खाओ वाला है इतनी बदबुत होगी लेकिन सनी तुम्हें ये मिला कहा थोड़ी बहुत इंगली शाती तो भी ठीकता चीची इसको आगले बार हम आएंगे ना तो घर में मत रखना लग नाव जाएंगे भी ना leyका रखना कहां चला गया पता नहीं तु यह का कर रहा है यार इस समुद्र के रास्ते से सिंगापूर कैसा जाएंगे यहीं सोच रहा है क्या इतना उदास के हों है यार मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है क्या बात है यार सुबह आई हुई लड़कियों से तेरा परिचा नहीं कराया इसलिए न हाँ अबे बेवकूफ कहीं के वो हाई क्लास की लड़किया है वो तेरे लेबल की नहीं है वो फटाफट इंगलीश में ही बात करती है और अधर नहीं के लिए गात रहें ग्या बात कर रहा है मैं बताता हूं ना प्यार से देखना चाहिए तब यह लड़कियाँ लड़कों पर जान नियच्शावर कर देती है सच में सच में एक अधर बताओ ना मुझे और यह अधर आइडिया टाइम लगे गा यार यार टाइम पूछोगे तो जो आप देना ही पड़ेगा इसे घरी की टेक्निक कहते हैं ऐसा क्या तुम बस टोपर खड़े हो कर सुन्दर लड़की से बात करने के लिए टाइम पूछो वो लड़की टाइम बताएगी उसके बाद तुम उससे स्माइल दो उस लड़की के साथ तुम भी तुम उस बस में चड़ जाओ उसके बाद तुम उस लड़की के आँको में अपनी आँके डाल दो और फिर समझो वो लड़की तुम से पट गई एसक्यूज मी टाइम प्लीज प्यार का है टाइम रोमांस का है टाइम सुलो ए हसीनो एडवांस है ये टाइम प्यार का है टाइम रोमांस का है टाइम सुलो ए हसीनो एडवांस है ये टाइम पिश्क में जो टूबे हैं देखे ना वो टाइम ये मस्तिया खुस्ताखिया करने का है टाइम तो आओ छूल मिलो नाच चलो डानस का है टाइम प्यार करने का है टाइम प्यार की हो डेख होना नहीं लेख लोटे ये मौसम कभी ना क्यों में हो हस्रीना दीना मीना रीना जो भी हो सब को है लव में ही जीना यही है प्यार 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 ओ सुन ले यार प्यार प्यार ना कर तू प्यार से इंकार ये प्यार नहीं कोई क्राइम प्यार का है ताइम रोमांस का है ताइम सुलो है हस्रीन, एट वांस है ये ताम प्यार का है ताम, रुमांस का है ताम सुलो है हस्रीन, एट वांस है ये ताम इंप करें दिर अरह प्राव प्राव टेला अर्च है वोरीज कर देल, भीकर राईब आर रडिदे कर देल, वोरीज तिक राईब आर लिदेल, बड़ार चाल, बड़कर राईब आर झाल Day हो ये night, left हो ये right, green signal ही बताना Wrong हो ये right, करनी पड़े five, जीते हमेशा ये दिल है दीवाना नमानो heart, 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 love is what, heart, heart, past, present, or future, middle of time is good time Hey! प्यार का है टाइम, रोमांस का है टाइम, सुलो ये हस्रीनों, एडवांस है ये टाइम प्यार का है टाइम, रोमांस का है टाइम, सुलो ये हस्रीनों, एडवांस है ये टाइम इश्क में जो ढूबे हैं, देखे ना वो ताइम ये मस्तिया, तुस्तागिया, करने का है टाइम, तो आओ जूम लो, नाचे लो, डान्स का है टाइम ये सपना था, सच नहीं था, वह अच्छा, मैंने के तुसरे पहरी काता है, तुस लड़की से टाइम पुछते समये, इंग्लिश में स्टाइल से, एक्स्क्यूज मी, टाइम प्लीज, इस तरह पुछो एक्स्क्यूज मी, प्लीजज, इसक्यूज मी, टाइम प्लीज, और तु गई था है, तु जा और तु गई वहाँ टाइस से, डिश से, टाइम पूच्छा तु तु मुस्ता, तु टिखा रही और तु तु थैंक्स भी बोला और चला गया, वह रास्कल मुझसे टाइम देख तो जरा कैसे धक्के मा रहा है क्योंगो अन्दाइ क्या दिखेनी दिदा खराब हो गया क्या अरे रिखनो जरा क्या भाग लोगी तरह कर रहा ही है हां हां अच्छा एक्स्क्यूज में टाइम प्लीज अरे गदे के बच्चे हैं बहुत देर से देख रही हूं इस लड़की को खड़े होई यहां दस मिनिट नहीं हुए एक के बाद एक लड़की आके उससे टाइम पूछ रहे अरे तुम लोगों के पास घड़ी खरीदनी की आउकाद में लड़कियों से टाइम पूछते हो लड़कियों को पटाते हो देखो भाई जरा देखो इन लड़कों को लड़कियों का पीछा भी करना चाहिए अ हम एश्क्यूज मी टाइम प्लीज घर पर चिलो बताती हो बड़ी खतरनाक लड़की है इसको ट्राइक करता हूं एस्क्यूज मी टाइम प्लीज ट्रेंट एक मिनिट रुकेंगी येस आपकी शेट बहुत अच्छी है आपकी सूरत और भी अच्छी है ओ थैंक्स थैंक्यू लेकिन आपकी सूरत पर ये काला चश्मा अच्छा नहीं लग रहा है इससे निकाल देंगी तो अपनी आँखों से आपकी खूपसूरत आँखें देख लो अब इसकी तबियत कैसी है लो प्रॉब्लम उठकर चल तो सकता है न डॉक्टर उठकर चलेगा जरूर फिलाल उसे आराम करने दो एक्सिदेंट तो सोनू का हुआ है मैं आराम क्यूं करूँ डॉक्टर शटाप मैं दो उसके बारे वे बोलाता है दोक्टर ने ओके बोल दिया ना चल बाचल के दम आते हैं चोटू चोटू है तेरा क्लोस फ्रेंड तुझे बुला रहा है जा कर मिले जा क्या है किसी को बताया तो नहीं कि मेरा एक्सिदेंट कैसे हुआ नहीं बताया सारे शहर में धिंडोरा पिटवा कर बता दूं क्या मेरी बात ध्यान से सुन डेख पेंटिंग करते वक तेरा पैर फिसल गया और तू नीचे गिर गया यही बात मैंने सबको बताई है तू भी यहां यह न हम छोटू अब क्या है यहा एक सुन्दर नर्स रहती है तो एक और आइडिया बता दो उसपर ट्रौए जी कर लूगा क्या हूँ आभे आइडिया पुछने पर मुह कर लिया हम अाहम मुझे सोचने दे फिर एकर तुझे बताता हूँ ठीक है अबे ऐसे क्यों असरा हस्टू नहीं तो क्या करो यार उस पेंटर का हाथ टूटे अभी आदा घंटा भी नहीं हुआ है फिर एक आइडिया पूछ रहा है जोर से मत हस्टू यार उसे हम मामू बना रहा है उसे अभी तक पता नहीं चल पाया है असल में अपने बारे में क्या समझ रहा है उसे लगता है कि उस गाउं के लड़के के सामने शेर की सारी लड़किया लाइन लगा के खड़ी हो जाएंगी Thai heavens अभी अगर हमें पता होता कि लड़कियों को कैसे पटाना है तो बताते ना हमें ही समाझ में नहीं होता कि हाय लॉव भी बोलने का क्लिए क्या करें तो फिर उससे क्षेपटेगी लड़की प्रालिखा भी नहीं है लोगों से बाते करनी चाहिए यह बी पता नहीं शक्कर तो बिल्कुल ही नहीं है ऐसे में कोई लड़की उसे कैसे पसंद करेंगी हुआ हुआ है अज तो फिर यहां पर आगया आज तुने किसी लड़की से टाइम वाइन पूछा ना तो मैं तेरी हड़ी पसली तोड़के रख दूंगी हां चल जाए आँ से देख रहा है घूर घूर के चल जाए एक्सक्यूज मी टाइम प्लीज नाइन ट्वेंटी यही बात हसकर भी तो कह सकते थे इतने गुसर में क्यों कह रहे हो किस चीज का कमंड है तुम्हें सचमच कर यू है बेटा इस तरह के बत्तिमीर लड़कियां भी है देखो ऐसी बत अब कुछ दिया है मगर बोलने की शक्ती नहीं थी कूंगी है विचारियां बहुपँ बहुपँ थे झाय गुपँ लड़ का। मढडाव बयाव vertically डरे टिले करे लाव डर्त हाव ब्र्च बयावड टाब ट। बयाव हुआ प्रपिं 주three बेचारे यह यह हुँ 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 क्या हुँ बेटा इसे क्या हुँ अपर इसे माँ माँ मॉम देखो मैं अमेरिका नहीं जा सता पापा ने कहा था ना आई गॉट अलेटर फॉम यूएस गुट बाइ टॉ इंडिया चलो अमेरिका कॉंग्रेट्स बेटा तुम अम्रीका जा रहे हो यह अच्छी बात है लेकिन वहां से जो लड़की आये उसके बारे में तो सोचो क्या हुआ मॉम वाट्स प्रॉब्लम हे श्वेता वाट एपन इंडिया पसंद नहीं आया क्या देखो श्योता तुम जब तक यहां हो तुमारी सिमेदारी हमारी है तुमारे पापा हर रोज फोन करके पूश्टे मेरी बेटी कैसी है मेरी बेटी कैसी है तुम्हें कोई प्रॉबलम हो तो बताओ कुछ भी तो नहीं अंकल विक्की रामनगर बस्ती में गुंगी लोगों का कोई इंस्टिट्यूट है क्या वहां क्या है डांस स्कूल एड्रस के बारे में वहां एक लड़की से पूछा बेचारी वो लड़की गुंगी थी लेकिन वो लड़की क्या कहना चाह रही थी मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था फिर मुझे एक लड़का मिला वो गुंगा था लेकिन इशारे से मुझे समझाया और मैं आसानी से समझ गई वहां श्वेता इतनी छोटी सी बात के लिए क्यों टेंशन लेती हो नहीं विक्की कोई भी अगर गुंगा पैदा होता है तो उसकी लाइफ बहुत मुश्किल होती है खुश रहो बेटी तुम्हारे मनो कामना पूरी हो अरे यह क्या यह टीचर के पैर को शुकर नमस्कार नहीं कर रही है मेरी तु समझ में नहीं आ रहा है आप लोगों ने आज ही डान्स क्लास जॉइन किया है तो हम लोग डान्स प्राक्टिस शुरू करते हैं ठीक है उकी मैडम एक्स्क्यूज मी हाई, आम लक्षमी आम श्वेता डान्स सेखने के लिए तुम अमेरिका से आई हो ऐसा सुना है मैने वहां से आकर भी भरत नाट्यम सीख रही हो, चोड़ीदार कपड़े पहन रही हो मतलब इंडियन कल्चर बहुत पसंद है ऐसा कुछ भी नहीं है अमेरिकन कल्चर में कुछ चीज अच्छी भी है जैसे कि इंडियन कल्चर में अच्छी और बुरी दोनों है आप सबने जब टीचर के पैच्छुए ना तो मुझे पसंद नहीं आया पैच्छुना गुरू के सम्मान की बात होती है ओके अभी तो हमारी मुलाकात हुई है इतनी जल्दी अर्ग्यूमेंट अच्छा नहीं लेट्स गो हलो एक्स्क्यूज मी येस आप सुस्मिता की बेहन है नहीं तो फिर शिल्पा की सिष्टर नहीं तो फिर इतनी मटक मटक कर क्यों चल रही है थोड़ा आराम से चलो ना स्टूपीड आहा कितनी मुहबबत से बोलके गई है अरे अश्वरे सुनतो हो तुमुझे कल फिल्म देखाने वाली थी क्या हुआ अरे यार देखा तुने अहां ठीके तुने उसका नाम है अश्वर्या चेरे से लगते हैं ललता पवार ऐसी ही लड़कियां इस कॉलेज में भरी हुई है कोई अच्छी लड़की हम लोग उनको दिखाई देगी क्या यार अश्वर्या सुश्मिता अबे देख पुकारा क्या पुकारा नहीं चिल्लाया मैं सूपर फीगर अभी अंदर गई है कमान फालो मी यहीं पर तो आई थी कहां गई वो ही रोइन चलो आगे देखते हैं देखने में कितना भूला भाला लगता है यह भगवान ने इसे जुबान भी नहीं दी भगवान ने इस लड़की को कितना खूबसूरत बनाया है लेकिन पेचारी को गुणे बनातिया है यह थीर्म है अ यह थीर्म प्रेश्चान एया थीर्म आदकने आओ यह थीर्म आँ है है यह है वाह से नगया है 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 हम अब जोगाए यार है तार्डिक आप उर्पर दुपान के पास खड़िये वही लड़की है वह किसे बाते कर रहे है यह अपना प्रेंटर बाभू है ना इतनी जल्दी पटालिया उसी पुछता हूना अँछा हूँ परेंटर बाभू अउव प्रेंटर बाभू अपने लड़के सामने मेरी बेजाती की थी ना हाँ अब बताता हूं हाँ हाँ है यहाँ हाँ आज कल की लड़क्यों का टेस्स क्या यह अपना अपनना है अपनना ये उंपना चिलाना छुड़का ऊसे यहां बुलाओ सब्सक्राइब देख तो इसे कितना घमंड हो गया है कुट्टे की तर भौक रहा हो तो भी नहीं सुन रहा है हमारी आवाज सुनकर भी अंसुना करके जा रहा है रासकल देख न कमिने को एक लड़की को पटा लिया तो हम सबको भूली गया है ताइम याल टाइम सुन अभी छोड़ दे रात को जब घर आएग ना तब पुछें कौन थी वो लड़की कौन थी वो लड़की? कौन से लड़की? वही तो हम भी पूछ रहे हैं सुवे शॉपिंग मौल में जिस लड़की के साथ बाते करके फसा रहा था वही लड़की ओ ओ ओ ओ ओ वो लड़की? मेरी गल्फ्रेंड है मैन क्या? या गल्फ्रेंड वह लड़की तुझे कित्ते दिनों से जानती है? यही कोई दो महीने से तुम क्यों पूछ रहे हो? अब एक गाउं के गवार तुझे शहर में आकर अब आवी आर दिन हुए और तुने दो महीने से लड़की को पटा लिया? क्यों? पटाने के लिए दो महीने का समय ज्यादा है क्या? ऐसी बात नहीं है पेंटर बाबू वह लड़की फॉरेंड से पढ़ाई करके आई है ऐसा लगता है और तुने पढ़ाई किया गाउं के चौपाल पे पटा लिया रहे तुने कैसे पटा लिया रहे? आपको बताने पर समझ में नहीं आएगा यह एक आट है ताइम यार ताइम पर उस लड़की को अपने अरिया में जरूर कहीं देखा है अपने अरिये में वो लड़की सुनो भाईयों आप ज्यादा से ज्यादा जगदंबे सेंटर तक गए होंगे नहीं तो युनिवेर्सिटी लेडीस घॉस्टल तक गए होंगे यहीं आपकी रेंच है लेकिन यह लड़की आपकी रेंच से थोड़ी उपर है क्यों अप्मान कर यहां आपका परुचे कर देता हूं अब मैं चलू क्या वह बाइद अब मिस्टर शोटू कल सुबह साड़े पांच बजे मुझे जागा सकते हैं वह किसी यह उस लड़की के साथ मुझे जाओगी पर जाना है यह उड़कीन चीकलेट लप्षा कि जाना अब पर किक्यान की ज़ना आपके रहे जाओं अरे मेरी बिली मुझे मुझे मेहां करती है संत्सक्ष्ण बुक्याओध मुझे उस लड़की सारी डीडेल्स लेकर आता हम लग जा काम पे करो साफ साप डैया करो साप बिना पैरों का आहीं जू साफ डैया करो क्यूं इतने देर से आय हो और आई हो तुस्स हो में देदो में जी देदोी बहुट करो भङवान बहुं बहा करेगा निए जीघ बहुत नहीं होगा कितना बड़ा रिस्क ले रहा है कुछ देते जाओ इस लाचार भिखारी को कुछ देते जाओ भगवान बड़ा करेगा अल्ला बड़ा करेगा देदो माई गॉड मुझे बहुत टेंचन हो रही पता है पेट की खातिरों से जीवन यूँ गुजारना पड़ेगा क्या इंडिया में ये सब पेट भनने के लिए करना पड़ता है श्वेता छोटी छोटी बातों के लिए अपसेट मत हो ऐसा नहीं है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अगर किसी कारिया ट्रक से उसका एक्सिडेंट हुआ तो पता नहीं इन लोगों की जिंदगी में तनी परिशानिया क्यों होती है बेच आरा स्टॉप इट श्वेता यहां ओना यस मैडम डांस का मतलब से पैर हिलाना नहीं होता रित्ते के हिसाब से हाव भाव चेहरे पर दिखना जरूरी है क्रिश्र ने सत्य भामा को पहली बार दिखा तो सत्य भामा के चेहरे पन शर्वाना साफ दिखाई दे रहा था तुम भी वही भाव करके दिखाओ यह क्या श्वेता तुम ठीक से शर्माना भी नहीं जानती मैडम मुझे यह नहीं आता है तुम्हें अपने संस्कृति के बारे में बहुत कुछ सीखना है क्लास के बाद मुझे से आकर मिल लेना गुद मॉर्निंग मैडम मॉर्निंग डांस तो तुम ठीक ठाक कर लेती हूं लेकिन चेहरे के हाव भाव ठीक से नहीं देखा पाती उसके लिए मुझे क्या करना होगा मैडम किसी विशे में अगर तुम्हें बात करनी हो तो जुबान से कहे बिना आखों से बात कर सकती हो अपने भाव को वेक्ट करो और उसे समझाने की कोशिश करो फॉर एक्जाम्पल गुंगो को तो देखो वो भी तो बात नहीं करते लेकिन इशारों से सब कुछ कहा डालते हैं उनकी तरह तुम भी ट्राइ करो एक दिन तुम जरूर बड़ी डांसर बनोगी श्वेता ये है उस लड़की का नाम पैदाईश परवरिष लॉस एंजलिस सिटी अमेरिका उसके माता पिता वहीं के यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है श्वेता अपने माता पिता के साथ अमेरिका से पहली बार इंडिया आई है वहां से इंडिया गुमने आई लड़की को भरत नाटियम सिखना अच्छा लगा इसलिए उसके किसी रिष्चेदार विठल राओ के घर में रहकर डांस सीख रही है सुन बे पेंटर हम लोग तेरी गर्ल फ्रेंग के बारे में ही बात कर रहे हैं उसकी सारी डिटेल हमारे पास आ गई है तुझे पता नहीं होगा वह लड़की तुझे जानती भी नहीं है और दो महिने से तुझे साथ जोगिंग करता है उसके बालों में उंगलियां घुमा आता है हमसे जूट बोलता था ना अरे हम किसी लड़की को एक बार देखने तो काफी होता है कि वह लड़की फ्रेंड्शिप करने के लिए रेड़ी है यहा फिर वह सब कुछ कुछ के लिए रेड़ी है एक मीटिंग में पता सकता हूं यहीं सोच रहा होगा ना कि हमने कैस दिमाग मत लगाना समझा एई श्यता जैसी लड़की कितने बाइफ्रेंड होंगी जानता है जूट बोल रहे हो श्यता जैसी सुन्दा लड़की ने मेरे साथ दोस्ती की है इसलिए तुम लोग जलकर मुझे ऐसा कह रहे हो ऐसा क्या तुझे लगता है हम तुझे जलकर बोल है सुन वो लड़की गुंगी नहीं है बहुत बोलती है वो लड़की तुम लोग जूट बोल रहे हो वो मुझे कभी दोका नहीं दे सकती दोका नहीं देगी इतना जादा भरोसा है अभी तुझे उस लड़की के बारे में बताता हूं चला मेरे साथ एक्स्क्यूज मी करना है गो तफर्स केबिन थैंक यू सनना है सथे लड़की कहा बात कर रहे हैं जर रहा जाम थार जो कम भृड जाना फो धिक किसे बात कर रही है सुन ले गो गो गो! डैडी मैं बोल रही हूं डैडी लेकिन मैं यहां पर कुछ भी नहीं कर पा रही हूं मैं लंडन जाती तो ठीक होता टेलीफोन हमेशा खराब रहते हैं एवरीधिंग इस अज़ेस्मेंट डैडी और उपर से यहां के लड़कों को मैं समझ नहीं पा रही हूं पुड़ा सा मुस्कुरा दो तो उस बात का भी घलत मतलब निकाल लेते हैं फॉरन आई लव यू बोल देते हैं इसलिए किसी से बात करने से भी डल लगता है डैडी बट वन तिंग डैडी बट क्या है कल मुझे एक बहुत अच्छा लड़का मिला वो सच में अच्छा है इस सो नाइस डैडी आई लाइक हम वेरी मच समल कर बेटी कहीं वो तुमें I love you न बोल दे नो डैडी बोलना चाहे भी तो बोल नहीं सकता क्यो डैडी वो बिचारा गूंगा है अब इसे क्या होगा यार और क्या होगा फोन पर उसके वॉइफ्रेंड ने उसे किस किया होगा और इसके कान में बॉम फट गया होगा मुझे तो यहां सिर्फ उसी से फ्रेंडशिप करने को दिल करता है ठीक है ठीक है okay daddy, I call you later, bye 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 क्यों वे, English film Titanic के हीरो की तरह अकड के क्यों आ रहा है कौन से बॉइफ्रेंड से बात कर रही थी, पीटर के साथ या बिल क्लिंटर के साथ उनमें से किसी से नहीं, अपने डैडी से बात कर रही थी डैडी के साथ, क्या बाते कर रही थी हम दोनों की शादी के बारे में डैडी से पूछ रही थी तेरा साथ और क्या, शादी के बाद हम इंडिया में रहेंगे आमेरिका में ये पूछ रही थी उनसे उसके डैडी ने क्या कहा, कहा कि इस बारे में मुझसे डिसकस करे फिर उस लड़की ने क्या कहा उससे डिसकस करके कहा है कि अपने डैटी को बताएगे अभी बहुत सारे काम करने बाकी हैं लड़की से भी मिलना है मतलब इंगली समझ में नहीं आती क्या हाँ तरह हाट जाओ सामने से यह तो बहुत आगे निकल गया है यार ताइम यार टाइम उस लड़की ने क्या देखाए जो किस पर मर रही होगा है किसमें है क्या यार हाथ में पेंट का डबबा और कान के ऊपर पेंसिल टोंट फरी दिर संथिंग रॉंग उस लड़की को इसमें कैसे पटाया है दो दिन में पता लगा कर तुम्हारे सामने हाज दिर होता हूं क्यों बड़े भाईया आज आपका चेरा फड़े पोस्टर की तरह क्यों लग रहा है याद है उस इन गूंगी लड़की के बारे में बताया था याद है वो सच मुझ में गूंगी नहीं है बलकि मुझे गूंगा समझती है समझती तो समझते दो इतनी सी बात के लिए इतना मुझे अपनी कोई चिंता नहीं है लेकिन मेरे साथ जो फ्रेंड्स रहते हैं उनके बारे में सोचका डरता हूं किसलिए मैं काओं का रहने वाला हूं ना फैशन नहीं जानता इंग्लिश नहीं आती इसलिए मुझे लड़कियों से दूर रहना चाहिए यह कहते रहते है अगर उन्हें सच बात का पता चल गया ना तो मुझे माल डालें गया हलो मैं क्या आप नहीं उनको इनको क्या है मैं धशिए बार में बात कर रहु था यह लड़की मुझे गूंगा समझती अब क्या करूं यार अबे करना क्या है उपर बुरा लेतें और उसके सामने थो फोड़ी द्रगी गूंगा बन ज्या अब आब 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 आ यार इया मैं फ़स गया हूर तो मैं मुझ थूज अब तू जल्दी से नाटक शुरू कर दे हुआ सुनिये हारती ने दोनों कुंगल भाष्या में बोलकर सर खाते हैं अब इंके साथ तुम भी मिलका बहा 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 करो वो ठीक से सुनतु सकता है लेकिन बात नहीं कर सकता है सच में क्या प्रॉमिस आइम सॉरी रियली सॉरी यह जगह ना मुझे बहुत पसंद आई हर दिन इतने उपर आपर पेंटिंग करते हो मेरी डांस क्लास यही पास में है डांस क्लास के बाद मैं बोर हो जाती हूं इफ यह डोन माइन क्लास के बाद यहां आकर मैं टाइम पैस कर सकती हूं क्या मान भी जा नहीं मैं आकर तुमें डिस्टब नहीं करूंगी अभी मान जा वाओ थैंक्स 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 अलोट कुआ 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 देखो ये दिल है जो दिल से ही प्यार में पागल दिवाना हुआ थोड़ा मजनू और रांजा हुआ नाने किसी की न ये ये है दिवाना निकम्मा पे शरम है ये है परवाना समझाए कैसे इसे मन इसको लागी है प्रेम लगन देखो ये दिल है जो दिल से ही प्यार में पागल दिवाना हुआ थोड़ा मजनू और रांजा हुआ कि तेखोच्ज रांजा प्रेम थानप का ये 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 है ये हैं कभी बादिलों में उड़ता फिरे वे मौसं बरसे कभी नदियों की लहरों में लहराएं वो कभी परवतों पे चड़े जन ना वो मन ना वो सोचे ना कभी कभी पीजे कभी आगे दोड़े भागे कभी तैसे ही रिप्पे रांजा मेटा देखो ये दिल है जो दिल से ही प्यार में भागल दिवाना हुआ थोड़ा मजनू और रांजा हुआ कर दोड़ा जोड़ा हुआ कर दो आगे रांजा जोड़ा आजा ये जोड़ा थाएंग इस प्यार को मैं क्या नाम दूँ पेचैन हर पल रहूँ होटों पे आये ना दिल की जुबां कैसे मैं तुमसे कहूँ नीन गई है चैन उड़ा है छाई है बेताबी खोए दिन है जागी राते है शाम है शराबी तेरी मुहबत में यूमर मिटा जैसे लैला पे मजनू मिटा जैसे ही रूपे रांजा मिटा देखो ये दिल है जो दिल से ही प्यार में पागल दिवाना हुआ थोड़ा मजनू और रांजा हुआ देखो ये दिल है जो दिल से ही प्यार में पागल दिवाना हुआ थोड़ा मजनू और रांजा हुआ माने किसी की न ये ये है दिवाना निकमा पे शरम है ये है परवाना समझाय कैसे इसे मन इसको लागी है प्रेम लगन पता है सोनू मैं सस्पेंस को बर्दाश नहीं कर पा रही हूं इस वाइनार्स कॉलेस आपका रिष्टा क्या है अब है मतला तुम्हें यहीं से बढ़ाई की है तुम्हें गुल मैटिभी मिला है ओ कुंग्रेक्स सोनू आओ ना सुनिया ची तो आप यहां क्या कर रहें वह सारे सामान को तोड़े जारा है आप बैठे पेपर पड़ रहें अरे-अरे पेपर छोड़िये जाकर पूछे तो उसे हुआ क्या है क्या पूछूं इसमें नया क्या है एक तोस्त ने पढ़ाई अच्छी नहीं की कोई इंटरव्यू ढंक से नहीं दिया कोई काम का नहीं है वो इसे अमेरिका का विज़ा इतने असानी से मिल जागा इसलिए वो यहां तोड़ फोड़ कर रहा है जाओ जाकर रोको उसे सोनो समझो कि मैं तुमसे प्यार करती हूं समझो फॉद टाइम बेंग अगर तुम्हें मेरे पास आई लव यू कहना हो तो कैसे कहोगे सोनो किंग कॉंग फिल्म में गोरिला कैसे करते करके बताओ ना तुम्हें कॉमन सेंस नहीं है क्या तुम सब लोग मिलकर रहने क्यों सता रही हो वो तुम्हारी तरह बोल नहीं सकता पता है ना सोनो तुम बहा जाकर खड़े हो जाओ एक शरीफ आदमी को सरकस का एक जोकर समझ रखाय क्या तुम्हें सुनो तुम्हें टाइम पास करने के लिए यही मिला है क्या हमें डाटकर तो क्या बोलना चाहती है तो टाइम पास नहीं कर रहे है उसे मदद करने के बहाने तुम्ह तो टाइम पास कर रहे है उसके साथ ए चलो सोनु कल तुम्हें कोई काम है क्या कल शनिवार है ना एडिजेंसी में जाकर वर्क ओडल लेना है ठीक है कल शाम को पांच बजे तुम्हारे ओफिस में आओगी मेरा इंधजार करना ओके अब गुड तुम कैसे करोगे मुझे प पूरी हो जंग जाई ओके ओके सर घर गया तो फ्रेंड्स और यहां रोका तो वो दिमार खराब करके रख देगी मेरा है अलो कान पेंटर सोनु एक मिनार है सोनु तरफ होन है हालो मैं सोनु बोल रहा हूं आप कौन हाँ सोनु मैं हूँ यार रियाज मेरी बात सुन मेरी कंपणी वाले ने मुझे एक नहीं गाड़ी दी है मैं छोटू सुनी अपनी गल्फरेंट के साथ अलंकार फियट हो जा रहे हैं तू भी श्वेता को लेकर आ सकता है वहां श्व सभी हूं थे सकते हैं तू बमने अलंचाज यहां तू गलत बोल रहा है मेरी गल्फरेंट डिफरेंट टाइप की लड़की है मेरी गल्फ्रेंग के बारे में तुम क्या समझते हो यार तुम्हारी गल्फ्रेंग्स की तरह फिर्म देखने वाली घुमने फिरने वाली लोकल टाइप की लड़की है क्या वो अरे उसकी रेंज कुछ अलगी है यह सॉन्मस्ता की जिल्चो गल्फ्रेंग्स कांध्न क के जाव़ बहुं इच понял अरे में क्यातील अरूर है इस्टू थे छिगी है किना कमों आवन वं हो व्यसक्थ थाईन चुम्हरा घुट परभिदेग्स सवुया पराइप छिछ हुआ ड़क्न टोगे बड़की आइधि तो फौन पे बात कर रहा था लड़की आयती बेड़े बोलकर कूंगे कि तरी उसके चाहए लड़की का ते बेड़ेड बोलकर चला गया वह लड़की कैसी थी तो प्रलभी थी गया हाहा लड़की हिरोई जैसी लग रही थी आप डूर हुआ तो आप आठ साल से बात नहीं कर पा रहे हैं तो क्या ये फिर से बात कर पाएंगे डॉक्टर वाइना इदर अगर बैठिया हूं कमान सिट डाउन अलो इदर गुमो अगर रिलाक्स डरो मत स्वनू कुछ भी नहीं होगा जुबान दिखाएंगे ओपें यूर माउथ हां और बड़ा हां रहां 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 से कुछ भी नहीं पता चल रहां एक्सरे देखता हूं मैं एक्सरे तो ठीक है इस नॉर्मल स्कैन करके देखना हुगा डॉक्टर साब पेशन की स्कैन की यूँ रिपोट आ गई वोकल कार्ड इस नॉर्मल और सेरिवेल भी नॉर्मल है नेक्स्ट ट्रीटमेंट आपको डिसाइड करना है शॉक्ट ट्रीटमेंट सब कुछ ठीक है फिर भी ये बात नहीं कर पा रहा है अपने इतनी दिलों की सर्विस में अभी तक ऐसा केस नहीं देखा इस ओके स्पीच थेरपी ट्राई करेंगे डॉक्टर स्पीच थेरपी मतलब स्पीच थेरपी का मतलब अंदर ही अंदर बात करने वाली शक्ति को बाहर लेकर के आना आप अब इनसे छोटी छोटी बाते करने की कोशिश कीजिए उसे बार बार आप रिपीट कीजिए इन फैक्ट बेटर होगा कि कुछ दिनों के लिए आप यही तरीका इसके ऊपर कुछ दिनों के लिए ट्राई करते रहिए वाइड़ों डू दू दू थेंक यू दॉक्ट आपल आपल सोनु मैं घर तक ट्रॉप करती हूँ ना मैं वह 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 लोग सोनु यह सब तुम्हारा दिखावा तो नहीं है वरना एक दिन तुम्हारा पीछा करके सारा सीक्रेट ओपन कर दूगा ओके सोनु घर पहुचने की बाद स्पीश थेरपी की प्रेक्टिस करना झाल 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 यह थे आंकर वह आपको बुला रहे हैं कौन है क्यों बुला रहे हैं मुझे आप इस तरह से बात कर रहे हैं ना इसलिए बुला रहे हैं पर आप पर आप पर झाल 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 शर्म नहीं आती मा नहीं है भेन नहीं है अंदा हूं गुंगा हूं बोलकर एक लड़की को धोका देकर फ्रेंडशिप करता हैं अच्छा लग रहे तुझे क्यों बे उस दिन उस लड़की के साथ जॉगिंग पर जाने के बाहने हमारे साथ रैगिंग किया था और कल तुने उस लड़की के सामने टॉकिंग के बाहने हम लोगों से चिटिंग किया हमें पता है और हाँ उद दिन हमने पूछा तो कह रहा था लेडी जोस्तल तक जाना है और अब हम कहां जा सकते हैं और किसे कहकर तेरे फ्रेंड्शिप करवा सकते हैं जानते हैं हम एए चलो यार रियाज एक मिनिट गाउं से अच्छी जिंदेगी बिताने के लिए शेहर में आया था तुम्हारे जैसी पढ़ाई पैसा और शोहरत मेरे पास नहीं है भगवान ने हमें अलग अलग बनाया है मुझे तुम लोगों की तरह नहीं बनाया है प्रकृति को देखकर तुम खुश होते हो लड़कियो की साथ मज़े लेते हुए नहीं गूम सकता क्योंकि तुम पैस्य वाले लोगों ने मेरे अंदर हीन भावना भर दी है मेरे साथ रहने वाले मेरे सारे फ्रेंड्स मुझे पढ़ाने वाले गुरू सभी लोग मुझे से प्यार से बात किया करते थे लड़कियों को लाइन मारने वाले लड़के जब भी मेरी इच्छा होती थी मेरे कहने पर अपने साथ ले जाया करते थे तब मुझे बहुत खुशी होती थी लेकिन फिल लड़कियों के सामने अपने आपको इसमार देखाने के लिए वो लड़के मेरे इस्तेमाल किया करते थे लेकिन ये सब सहने के बाद भी मेरे दिल में ये पका विश्वास था कि मेरा प्यार कहीं तो मेरा इंतजार कर रहा होगा कहीं तो होगी वो लड़की जो मुझे प्यार करेगी लेकिन निराशा ही मेरे हाथ लगी तब ऐसे समय में श्वेता मेरे करीब आई उसकी दोस्ती ने मुझे खुशियां दिया अपना पन दिया इसलिए उसकी दोस्ती को मैं खोना नहीं चाहता था इसलिए श्वेता के सामने मैंने गूंगे होने का नाटक किया सोचा था स्पीश थेरीपी लेकर उसके सामने ठीक होने का नाटक करूँगा लेकिन मुझे डर लगा कि कहीं मेरे ठीक होने के बाद श्वेता मुझे छोड़कर कहीं दूर न चली जाए इसलिए अभी तक गूंगा बना हुआ हूँ श्वेता से जूट बोल कर दोका देना गलत है ये मैं जानता हूँ लेकिन इस जूट की वज़े से मुझे जो खुशी मिली है वो मुझे दुनिया में कोई नहीं दे सकता इस खुशी को मैं बरकरा रखना चाहता हूँ कुछ दिनों के लिए ही सही मेरी चन्द दिनों की दोस्ती वी अगर तुमसे बदाश्ट नहीं हो पा रही है तो जाकर इसे खतम कर सकते हो तुख ओके बाई नाइस मुटिंग ये ओके सनी बाई सी यू आज आए श्वेता बाई अरे सोनु आराम से बाते करना फिर आना रियास नहीं आया अरे यह हवा कहां से आरी है तो यह वह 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 तो नहीं गाली देना चाहिए और तुम थेंक्यू बोल रहे हो तेख वो क्या कर रहे है अबहां और यार मस्त आईटम बैठी है बहुत अच्छी आइटम है आओ प्रमायाः पुर्च तमीज कहींके चलो चलो वह वह क्या है वह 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 ओक्या हुआ हालो है कुछ कहा तुने नहीं तो बोलाने वाला मैं हूँ ए कौन है तो मैं ही हूँ पहले चैन बंद करो हुआको अजिक अरोब मैं अ करो रा थोलो है वह क्या हुआ टू अ हुआको वностиि अ हुआको तुने बंद कर दोपे सिल Sh fandゃ म्हा वमज़ना एा था skपर 2 इंव पिर अ खेक्याप टूज जहुआ आंको बंद को किस बन्हाब, कि अ gwास्क ता मैं व्यị लुदक श हुआ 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 है हम बेकार में चपपल टूड़ गए हम यह लो साब पहन कर देखिए नहीं चाहिए साब में साथ के साथ आए हो पैसे नहीं चाहिए कोई बात नहीं ले लो रामदास है सब्सक्राइब पर भीग मांग का जी रहा था में साब ने मेरी तक्लीप को समझ कर मुझे यह दुकान द यह भी पर आती रामदा साँ ठीक अमिंसा नमस्तिया साथ है श्वेता है मैं तुम्हां कहां नहीं डूंड़ा गुमने के लिए बहाँ जाने वाले थे बूल गयी क्या कम ऑन सुनू तुम चल सकते हो ना सुनू कम औन चलो ना कमान कम तुम ना कम वह अ पांच टिकेट पिए टिकेट में लूँगी नहीं जल्दे करो ना इस बच गई चपल वाला पैसे लेता तो पांच रोपय भी नहीं बचते बेटा सोनू दिमाग में अकल है किने लड़की ने बोलाया और उसके पीचे पीचे चल दीए जीब में देखा है 5 रुपया 5 रुपय उसके सामने तेरी ओकषाद क्या है वो बहुत पैसे वाली लड़की को तो में स्वेता को रिष्टिदार तो नहीं उसे बता थो नहीं देगा कि मैं गूंगा नहीं हूं सोनू यह पैसा पने पास रखो सबके साथ मिलकर तुम्हें खर्च करना है ओके देखा है सारा जमाना अर तुमसा नहीं कोई जाना छोड़ों जमाना देवाना अर तुनको है अपना बनाना ये वादा मुहबत का तुम भूल नहीं जाना ये रिष्टा मेरे दिल का जो तोड़े से टूटे रा देखा है सारा जमाना अर तुमसा नहीं कोई जाना छोड़ों जमाना देवाना अर तुमको है अपना बनाना करे कर दोड़ू कर सके राक कर सके राक मेरेष राभ़ू पर्टार है जाना उना इसिक रिम सकत्स्या कलोर esa शर नहीं कोई खायं जाना kulland इश्क हुआ है मुझको हां हुआ है ये पहली बाद बाहों में भर लो मुझको आजी भर के कर ले प्यार होले होले दिल मेरा बोलो क्यूं ये धड़कने लगा पहली नसर परता देखो जादू है करने लगा तेरे मेरे बेज का ये बंधन कैसा है ये रिष्टा किसी ने अब तक ना जाना देखा है सारा जमाना अर तुमसा नहीं कोई जाना चुड़ो जमाना दीवाना अर तुमको है अपना बनाना पाल कुड़ो जादू है इन क्टीड़ो जादू है ये लगा इश्क हुआ है मुझे को हा हुआ है ये पहले बार पाहों में भर लो मुझे को आजी भर के कर ले प्यार हौले हौले दिल मेरा बोलो क्यों ये धरकने लगा पहली नजर का ये प्यार देखो जादू है करने लगा तेरी मेरे बीच का ये बंधन ऐसा है ये रिष्टा किसी ने अब तक ना जाना देखा है सारा जमाना अर तुम सा नहीं कोई जाना छोड़ो जमान दीवाना अर तुम को है अपन बनाना ये वादा महबत का तुम भोल नहीं जाना रिष्टा मेरे दिल का जो तोड़े से तू पिरा अरे तेरा भराने होगा तुझे जमान लड़ाती है तुम ज़े अरे उस लड़की की दीवें को में जान देगा तुम इसे जमान लड़ाएगी तुम जिन्दा नहीं छोड़ेगा अल्ला अल्ला के नाम पर देदो मगवान के नाम पर देदो कोई भी मुझे लगरा समसके प्लान देजेगा तुम आरे अधि कि मेरे साथ उस नेकर चलती हूं उस्से ने मुझे दोका दिया है मैं सब कुछ बर्दाश कर सकती हूं लेकिन जूट नहीं बर्दाश कर सकती है रासका चल पूर अधि इस कंप्लेंट पर यहां साइन किजिए देखा तुम्हें सोनु उसने मुझे कितना बड़ा दोका दिया है ऐसे भी लोगें इस बात पर मुझे बिल्कुल यकिन नहीं होता ऐसे लोगों को तो गोली मार देनी चाहिए सोनु जो मुझसे जूट बोलते हैं मैं उन्हें कभी मा अरे सोच एक मामुली से भीकारी ने उसे धोका दिया यह तो बर्दास नहीं कर पढ़ा है और तु इतने दिनों से उसके साथ गुंगा होने का नाटक कर रहा है उससे पता चल गया तो सोच क्या होगा जब उसको सच बता देंगे तब वो लड़की इसको ठुकरा कर चली नहीं जाएगी क्या किसी न किसी दिन श्वेता को पता चली जाएगा कि यह गुंगा नहीं यह बोलता है तब सोचो वो इससे कितना दुखी हो जाएगी इसलिए अभी बताना बेटर होगा यार सोनू तुम थोड़ा प्रैक्टिकल होगर सोचो यह लाख रुपे की बात किये तुने यह गुंगा नहीं है सच है श्वेता को अभी बताना ठीक नहीं होगा लेकिन सच्चाई छुपाना भी ठीक नहीं होगा हुआ हम हम सोनू पहले एक छोट सा गुट बोल कर देख थे हैं स्वेता का क्या रियक्शन होता है उसके रियक्शन के बाद हम कुछ और सोच इंगे यह बात तो सच्छे के तुम सच मुझ गुंगे नहीं हो उसे बताना है बाद में डिसाइड करते हैं क्या बोलते हो सोनु वोट हैपिन ऐसे क्या सोच रहे हो क्या हुआ सोनु बताओ ना मैंने तुम से जूट ना क्या तुमने जूट बोला था? मुझसे जूट बोला तुमने? बोलो क्या जूट बोला तुमने? कॉलेज में मुझे गोल्ड मैडल मिला था यह बात सच नहीं थी मुझे थोड़ी दे रकेला छोड़ो होगे क्या I want to be alone जाओ कि देखो सुनू मैं भी तुमसे एक बात कहना चाहती हूँ मैं भी सेलफिश हूँ मैंने तुमसे दोस्ती क्यों की थी पता है भरत नाट्या मैं अच्छे हाभाव का प्रदर्शन करना था और तुमसे दोस्ती करके मैं वो हाभाव सीख सकती थी यह सब मेरी डांस टीचर ने क तुमसे दोस्ती की थी सोनू कि तुम जैसी समझते हो अपनी दोस्ती वैसी नहीं है आप वेरी सॉरी सोनू कि थोड़ी देर पहले मैंने जो भी तुमसे कहा वो सब कुछ जूट है और ऐसा जूट बोलकर मेरा पांच मिनिट भी मन चांती से नहीं रह पाया लेकिन तुम इतनी दिनों तक शांत कैसे रह सकते हो सोनू तुमसे दोस्ती करने की खातर पहली बार जूट कहा वो सही है लेकिन उसके बाद मैंने किसी भी दिन तुमसे जूट नहीं बोला है सोनू अगर तुमने सच्चे दिल से किसी से दोस्ती की होती सोनू तो मेरा दर्द क्या है यह बात तुम अच्छे से समझ सकते थे कि जब कोई किसी से सच्चे दिल से दोस्ती करता है तो उसे जूट से जूट नहीं बोल सकता और अगर वो ऐसा करता है तो उस दोस्ती का कोई मतलब नहीं है सोनू आज के बाद हम दोनों के बीच सिर्फ सच होना चाहिए, किसी भी तरह का जूट नहीं होना चाहिए किसी भी हालात में जूट नहीं बोलोगे, प्लीज, प्रॉमिस करो फिर कभी मुझसे जूट नहीं कहोगे न बताओ, बताओ सोनू हाई, अशोक, भड़ाई हो यार, जैसे हो विकी, थेंक्यो, स्मॉल गिफ्ट, अपना बालूद आजा, मेरा बेटा अशोक, सब अमेरिका सेटल हो गये हैं, तुम कहां सेटल हो रहे हो? मा, चुप रहो न, ए, इधर आओ, एक गिफ्ट मुझे क्यों दे रहे हो, इसके अंदर मैं अमेरिका देख लूँगा, और देख लूँगा तो हर बार तुझे अमेरिका जाना जाना कहने की जिद्याद दिलाएगी, इसलिए से तुम अपने पास रखो, देखो विकी, वी समझ में नहीं आया अरे श्वेता। श्वेता से तो तुम शादी कर लोगे न, तो तुम अमेरिकान शिट इजन बन जाोगे, श्वेता तुम्हारी आंखों के सामने घूमणे वाली गुड़िये की तरह है, तुम श्वेता के जितने करीब जाओगे, अमेरिका तुमारे उ भूट नहीं बोल सकता और अगर वो ऐसा करता है तो उस दोस्ती का कोई मतलब नहीं है सुनु वेकर मिया हलो वो स्पिकिंग अब मैं सोनु बोल रहा हूं सोनु लुट सोनु को ऊण भाई शेटा का Ф्रेंड सोनु बात करा है ं एक मिक्लेट करना शेद को बलाता हूं है यहां है एडियेट है तुम से बात करने के लिए देगर लेकर आप्न कर रहा है पिर कभी ऐसा फोन यहां यह इसा इस बोल कोई आप गाहर स्वेता हिया मैं सोनू बोल रहा हूँ कौन सोनू वही पेंटर सोनू शिट अ ऐसे किसी के नाम से फोन करने की बदले भारे घर पर आ सकते हो सोनु के नाम के इस्तमाल मत करना और तुम सोनु के बारे में जानते ही क्या हो ग्रीट पेंटर उसके दिल में अच्छाई के अलावा धोका फ़रिब हो ही नहीं सकता सुनो वो एक गूंगा है वो बोल नहीं सकता कि फिर कभी तुमने सोनु का नाम लेकर फोन किया तो पुलिस कंप्लीन कर दूंगी सो डॉंट ट्राय टू चीट मी अंडर्स्टैंड कि अब है कि अब फोन करके तुम्हारी बारे मैं पूछ रही थी इतने में तुम ही आ गए कोन आया पता है अंदर आओ अमेरिका से हमें देखने के लिए हो या अपनी बेटी से मिलने आया हो या बात कर लो यह यह कौन है पता है सोनू सोनू मेरे डाडी मेरी ममनी मmile दा बेटा आओ बेटा या अऊ आओ अवन जित डाउन शुएता ने तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया है हर एक इंसान में कोई ने कोई कमी जरूर होती है तुम बोल नहीं सकते इससे दुखी मत होना भगवान तुम्हारा कभी ने कभी बला करेगा सोनु कुछ दिर पहले क्या हुआ पता है किसी रासकल ने फोन करके तुम्हारा नाम इस्तमाल किया और मुझे चीट करना चाहा सोनु एक लड़की से दोस्ती करने के लिए कितना जूट बोल सकते हैं लोग देखा तुमने उस फान को मैंने ही रिसिव केया था सोनु जो आवाज मेंने सुनी वो बिलकुल तुम्हारी तरह थी अगर तुम बोल सकते तो तुम्हारी आवाज बिलकुल वैसी ही होती अरे सोनो कब आये तुम अच्छा खाना तयार है आप लोग सब अंदर आकर खाना खालें चलो चलो कोल्री को आज नाइट शो फर्म देखने चालते हैं ओके सोनू वहां बेठ जाओ सॉरी सर मैं गूंगा बिल्कुल नहीं हो श्वेता से दोस्ति करने के लिए ही मैंने गूंगे होने का नाटक किया था मैंने आप सब को धोका दिया कि श्वेता यह बहुत अच्छा लगा है मासूम लड़का है यह इसकी सच्चा ही है देखा श्वेता इसके दिल में कितना पाप भरा हुआ है यह गूंगे की एक्टिंग करके तुम्हें फसा रहा था यह रासकल आफ्टर ओल सलक पर पेंटिंग करने वाले तुझे अपना फैमिली मेंबर समझ कर गले लगाया तुने हमको क्या पागल समझ रखा है श्वेता देख लिया ना कल उस भिकारी ने धोका दिया आज इस पेंटर ने धोका दिया आज के बाद कभी किसी पर विश्वास मत करना अगरा आज दो से दिस यूची उची दोका देते हो उची दोका देते हो तुम जाओ यहां से चली जाओ यहां से पिर दुबारक कभी मत आना अरे सोनू सब तुम्हारा इंकिजार कर रहे है जल्दी आओ क्वी सोच्व हैओ डिटोüst बैठो बैठो बैठोव बैठोू कर deuxième हे दिन क्यों है क्या मका इन न ितातर सुनु से घुक। क्या मुंतखा है मैं सोनू चार दिन से नहीं आया वो आएगा तो मेरे घर आने को कहना ओके हाँ ठीक है कि यह तो एक अलगी काम है कि हलो तेरी आइटम चली गई बाहरा आजा ए उसे क्यों शराब की आदत लगा रहा है तू चुप बैठ यार वो चार दिनों से बहुत परेशान है ज्यादा पुशा तो और परेशान हो जाएगा इसलिए ढाबे में लेकर आया हूँ थोड़ी सी शराब अंदर जाएगी तू रिलेक्स हो जाएगा हो सकता है वो अपने अफिस दिल हो इस्ता से मिला क्यों नहीं वह मुझी आफज्ट में फोन करके पूछ रही थी तुम दोनों के बीचमे क्या हुआ है रहे जब कुछ सचचे लगता है लेकिन तूसे सच बोल दियार सच बोलूगा तो श्वेता मुझसे दूर हो जाएगी यह सोच का जूट बोलता रहूंगा तो मेरा मन मुझे दिकारता रहेगा क्या करूं को समझ में नहीं आ रहे हैं इश्क दमारा हो जाए जिन्दा ऐसा कोई मंतर नहीं वेना खुद खुशी और इश्क में यारों कोई अंतर नहीं वेना लब तो मंतर हो जिश्क दमारा हो लब तो मंतर हो इश्क दमारा हो ओ दिवान ओ दिवान प्यार न जाने इश्क में जल जाते हैं सारे परवाने ओ दिवानी ओ दिवानी प्यार न जाने इश्क में जल जाते हैं सारे परवाने इश्क के रोग से कोई न बचा लगते नहीं फिर कोई दबा इश्क के रोग से कोई न बचा लगते नहीं फिर कोई दबा ओ दिवानी ओ दिवानी तु है अंजानी इश्क है ही राजे की कहानी कई रोमियों कई मजनू मिट गए इश्क में मिलते हैं बदनामियां कमबक्ष इश्क में वो रोमियों हो मजनू जिन्दा है इश्क में मर के तु देख ले एक बार इश्क में जीते जी मर जाएगा मर के भी पस आएगा नाव बन नी गोड़े मजनू इश्क बिना है जीना क्या इश्क बिना है मरना क्या इश्क मेरी आरजू लवता मंतर हो इष्क दा मंतर हो ओ दिवानी ओ दिवानी तु है अंजानी इख है हीर रानजे की कहानी लब दा मंदर हो, इश्क दा मंदर हो लब दा मंदर हो, इश्क दा मंदर हो ना बचे वो ना बचा तू दरते इश्क से वो हुए पना तू जखमी आगा इश्क से ओ सोनिये ओ गोरिये धर्मत इश्क से जो डर गया वो रह गया तनहा इश्क से किते जी मर जाएगा, मर के भी पस्ताएगा ना बनने गोड़े मजिनू इश्क बिना है जीना क्या इश्क बिना है मरना क्या इश्क मेरी आरे जाँ ओ दिवानी ओ दिवानी तु है अंजानी इश्क है हीर राजे की कहानी ना मुस आशिक का सबसे बढ़ा इसने है लव का मंतर पढ़ा ना मुस आशिक का सबसे बढ़ा इसने है लव का मंतर पढ़ा आपके जब आपके जब करना है कि अपके एपके जब आपके जब हो आपके जब आपके हैं जब किला आपके हैं तो सुन्दर नटराज की पेंटिंग देखते ही तेरी आद आ गई इसले ले आया हूं इस फाइन क्यों श्वेता पसंद नहीं है क्या नहीं बहुत अच्छी है फिर क्या हुआ इस पेंटिंग को देखकर मुझे सोनू की याद आ गई उसे देखे बिना दस दिन हो गए हैं कहा गया होगा क्या कर रहा होगा पता नहीं वो कहीं भी हो आज उसे ढून करी रहूंगी कि अजहें है तो हुआ मिला कर gefuit कि अजी अजी ठेड़ा फिर की अट फिर से प्रशता रह्तिकव क्योंटेशल कं आए को ऊट तक मिला अत्व बात participar नटराbeck में नका zagए और राव पूने लिगा कि अदने राड़़ाई अथ पता नहीं किस गाउं का था पेंटिंग करते हुए पैरफिसल कर नीचे गिर गया बहुत खून बह गया पर होस्पिटर लेकर गये हैं भगवान ही चाने जिन्दा बिची कभी है कि अगर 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 कर आएं ग्या वह तो दो गंटे पहले ही मर्चिका मेडम उसकी बॉड़ी लाशों की रूम में रखी है कि कौन चाहिए कि यहां किसी पेंटर की बॉड़ी आई है आई थी ना पूरा बॉड़ी लव लुहान हुआ हुआ था क्या हुआ आपको कि मैं बॉड़ी को देखना चाहती हूं ऐसे नहीं देख सकती पहले सूपरी ट्रिट्रेंट के पास से लेटर लेकर आई ये फिर दिखा दूंगा मैं सौनू सौनू क्यों रहे उस दिन तो डाबे में कसम खा रहाता स्वेता से नहीं मिलूंगा उसे देखूंगा नहीं फिर आज ये उसकी तस्वीर क्यों बना रहा है तो हाँ यार कल तक श्वेता को देखना भी नहीं चाहता था लेकिन मेरे साथ काम करने वाला लड़का जब उपर से और वो हॉस्पिटल तक पहुंच गई और मुझे सही सलामत देखकर गले लगा कर जोर-जोर से रोने लगी यार और उससे देखने के बाद मैंने उससे दूर रहने का फैसला बदल लिया दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से दिल क्यों धड़कता है ये तुम कहो मैं क्या कहूं यार तुम ही कहा दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से तेरे दिल से बकता है अजा ये एंड़स्ट ऊंड़रे विन्स देखो ना देखो ना इन वादियों में तुम ना खोना चोड़ो ना खोता है जब होनी दोना दोना यह मौसं कहीं तुझको सनम देखो मुझसे चुरा ना ले मुझको मुझी से चुरी चुरी उसनम चुरा तुले यही तो इश्क है यही तो प्यार है हाँ यही इश्क है हाँ यही प्यार है दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से ये इश्क है, ये प्यार है ये इश्क है, ये प्यार है देखो ना, देखो ना, इन वादियों में तुम नखो ना, नखो ना छोड़ो ना, छोड़ो ना, होता है जो भी होने दो ना, दो ना ये वादियों कहीं तुझको सनम देखो चुरा ना ले मुझको मुझी से चोरी चोरी ओ सनम तुछुरा ना ले ये ही तो इश्क है, ये ही तो प्यार है हाँ ये ही इश्क है, हाँ ये ही प्यार है दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से दिल से तरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से दिल क्यों धड़कता है ये तुम कहो मैं क्या कहूं या ना तुम कुछ कहो दिल से तेरे दिल से कुछ कहना है तेरे दिल से क्यों यार विकी हमेशा तो एक ही वार में सारे किंग को गिरा देते थे आज क्या हुआ यार इसका कारण स्वेता है क्या ये किंग नहीं गिरे तो कोई बात नहीं यार लेकिन स्वेता को पटाना बहुत ज़रूरी है कि देखो विकी आज कल की लड़कियों को पटाने के लिए गिफ्ट देते रहना चाहिए और पार्टियां करते रहना चाहिए अगर थोड़ा सा भी गैप हुआ ना तो कोई दूसरा है घुश के पटा लेता है अब केसी को ने घुशने दूंगा हाँ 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 है शाम को जल्दी आ जाना सब लोग मिलकर फिल्म देखने चलेंगे क्या हुआ अचानक चुप क्यों हो गया अभी तक तो बोल रहा था यहां पर मैं जिसको भी देख रहा हूं वो मुझे श्वेता की तरह ही दिखाई दे यहार इसलिए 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 ले बवे यह क्यहारे। अचा ठीक है शाम को जल्दी आ जाओ गे ना श्वेता से मिलकरा अभे बोलता क्यों ही हाँआ है को अब को अनि Excuse me madam, will you get a cigarette? Stupid! What do you have? Let's go! Excuse me, will you get a cigarette? Will you get it or not? Say it or not, will you get it or not? Just say something quickly Do you have a cigarette or not? You are asking me, will you get it or not? What do you have to do in jail? Do you have a cigarette? No money? You have a check shirt? Jeans put it on? Do you have any money? Where are you going here? Are you going to go here? Are you going to go here? No ticket? No ticket? No ticket? Say it or not, will you? You are going to keep the cigarette in jail? You will keep the cigarette in jail You will come here No ticket? No ticket? You are going to go here No ticket? Do you go here? Why will you die? Do you not be listening to me? You come down here? You come down here? You've gone, you? जो को, מा अच्वाज नी क्या दुह? जुग का टूप आ किया घू जुग हुआ? सब पूझ अबना और आन कäreता किया सबॉग्म मुल lassा आ धर मिछा के रिफ प्रोग्राम और जा कोई हमरे पूरी इनुट मान्ने के रिफ ना ही mother मेरी गाड़ी का एक्सिजेंट हो गया अरे मुझे कुछ भी नहीं हुआ है का टैमेज हुई है वक्शॉप में गई है अपनी भाविशी की जानकारी प्राप्त करो आव भाविश्वारी करता है मेरे सब्सक्राइब करता है अब फिर्मा शत्त्य बोलती है ज्च्छ नहीं बोलती है इंडिया में ना इस रचित्त निकाल में इडम आपका नाम अप्रियंग के नाम मेरा बाद में बताना पहले इनका बताइए सभ़ी का क्या रम्भा शब्सक्राइब सभाज नाम सभाज नहीं बोलते क्या नहीं यह बोलने ही सकते कि नमा सोनु के नाम से चिट्थी निकालो सब का भला होगा मेरी रम्हा ने सितारो के तारे बताये हैं साहब तो बोलते नहीं मगर यह कहती है कि नारद मुनी जैसे बड़े बचन बोलते हैं अगर यह मूख फोलेंगे तो जगड़ा हो जाएगा इनके हिसाब से बिल्कुल अलग बाता है जूटी बाता है शर्वत मुनी के जैसा है कि अगरें जोलती है कभी जूट नहीं बोलती है अरे मैं गुंगा नहीं यार अब मुपंका में तो माड़ा लूगा तुझे मूपंका पुझे पूराओना अच्छोड़ क्या है क्या है विक्की विश्व मैंनी हैपी रिटर्ण्स ऑफ नदे श्वेता थैंक यू आज मेरा बड़े है मेरी बड़ डेट के बारे में तुम्हें कैसे पता मेरे पासपोर्ट में भी औरिजिनल डेट ऑफ बड़ नहीं है फिर देखो श्वेता हम दोनों की एक होने स से पहले दोनों को एक दूसरे के बारे में सारी बातें पता होनी चाहिए है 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 श्वेता वाट हैपन क्या सोच रही हो पार्टी में सब लोग आए है अगर सोनू भी आता तो अच्छा लगता ना सौरी श्वेता जल्द बाजी में सोनू को बलाना भूली गया इम रेली सौरी सौरी हाँ इस ओके तुम तो जानते हो लेकिन उसे मेरी बर्ट डेट नहीं पता होगी श्वेता सोनू को तुम विक्के समझ रही हो क्या तेरे बर्थरे के बारे में पता लगा का सब्राइज कि श्वेता आज मुझे बहुत खुशी हो रही है वो क्यों तुम्हें बर्थर दे की सप्राइज दिया इसलिए थैंक यू विक्की गारी रुको जन्म दिन की शुब काम ना है जब तुम किसी को सच्छे दिल से प्यार करते हो तो उसे तोता मेना की तरह है आस्मा में छोड़ देना चाहिए अगर वो तुम से प्यार करता है तो जरूर लौट कर आएगा यह वोडिंग सोनु ने बनाई होगी फेंटास्टिंग वो बात नहीं कर सकता लेकिन तेरे जनम दिन पर उसने बहुत कुछ कह दिया हम एक दूसरे को पसंद करते हैं मैं जानता हूँ एक दूसरे की सारी बातें अपने हाँ पता चल जाती है फेता चलो चलते हैं मैं एक बार सोनु से मिलना चाहती हूँ एडियत मुझे बद्ड विष्च करने के लिए तुम्हारा शुक्रिया सोनु तुमसे मिलने तुम्हारे रूम पर गई थी हर पूर्णे मा के दिन तुम यहीं आते हो मुझे यह बात तुम्हारे दोस्तों ने बताई पूरम के उजालों में, समुद्र के किनारे, इस मंदिर को देखते रहना, रियली ग्रेट टेस्ट. सोनू, तुम खुबसूरत पेंटिंग करते हो, ये बात मुझे पता थी. लेकिन इतनी खुबसूरत कवीता लेखते हो, मैंने कभी नहीं सोचा था. कोई इतना अच्छा तभी लिख सकता है, जब उसे किसी से प्यार हो जाता है. सोनू, क्या तुम किसी से प्यार करते हो? मैं गलियों का राजा, तुम महलों की रानी, कैसे होगी पूरी अपनी प्रेम कहानी, मैं गलियों का राजा, तुम महलों की रानी, कैसे होगी पूरी अपनी प्रेम कहानी, दू आसमा जमी मैं, दिर लायक हूँ नहीं मैं, कैसे तुझे बताओ, तू आग मैं पानी. कर दो बुड़ कर दो नारी नारी दो दो तो जो जड़ नारी में की दो ₹ माथे की भिन्दिया, कानों की बाली, हाथों का गंगना मैं लाओं कहां सेरे, लाओं कहां सेरे कैसे निभाऊंगा मेरे समें तूटे कही ना, तेरे सपने सोच के जरता हूँ हे तुझको पाकर खोना होगा, तेरे बिना क्या जीना होगा, सोच के जरता हूँ तु आसमा जमी में, तेरे लायक हूँ नहीं मैं, कैसे तुझे बताऊं, तु आग मैं पानी मैं गलियों का राजा तू महलों की रानी कैसे होगी पूरी अपनी प्रेम कहानी कि अपनी राजा जाला थाजा रानी कि अपनी आपनी अपना राजा बच्छा राजा थाला थाजा राजा है दुनिया ये अपनी पसाने से पहले मेरी जा मुझे को बहुत सोचना है बहुत सोचना है लाना सकूंगा रेशम साड़ी देना सकूंगा बंगला गाड़ी ओ साथी मेरे हे समझे ना तु मेरी उल्झन कैसे बनाओ तुझको दुलहनलू कैसे फेरे तु आसमा जमी में तेरे लायक हूँ नहीं मैं कैसे तुझे बताओं तु आग में पानी मैं कलियों का राजा तु महलों की रानी कैसे होगी पूरी अपनी प्रेम कहानी तु आसमा जमी में तेरे लायक हूँ नहीं मैं कैसे तुझे बताओं तु आग में पानी अगे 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 हूँ आगई आगे अगे अगे आगे अधिश्चा बंच श्वेता अभी टैम क्यों आपथा शेहर से दूब राने के बाद कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था तुम्हें इंडिया में कुछ हुआ तु वह हमारी जिम्मेदारी होगी तुम जानती हो तुम कुछ नहीं जानती हो अब चलोगी क्या प्लीज चलो कि I am going to college मैं काॉलेज जा रहा हूँ आइकें फस्ट इन गॉलेज मैं कॉलेज में फस्ट आया हूँ I can speak English वहां पर विक्की बिल्कुल अंग्रेजों की तरह इंग्लिश में बात कर रहा था इसलिए मैं भूल गया यार स्वारी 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 यार मैं भूल गया यार स्वारी स्वारी यार मैं भूल गया मैंने क्या जीका था क्यों एक बार बात तो कर तुझे तो सिर्फ एक ही भाशा आती है रहे जानवरों वाली भाशा वो भी बक्रे की तरह एक ही शब्द बोलता है बैए सुन यार विक्रम और श्वेता की जोड़ी से तुझे एतराज है ऐसा नहीं है यार श्वेता और विक्की की जोड़ी सही है मैं जानता हूं लेकिन फिर भी मेरा दिल नहीं मानता कौन आया ओगा अभी मैंने उसे नहीं बुलाया यार अब क्या होगा अरे जल्दी से अससे कैसे भी करके अंदर बिठादो यार प्लीज नहीं तो मैं बट जाओगा यार प्लीज मेरे दिल की दुनिया मिट जाएगी जल्दी से निकाल दो हाई स्वेता हाई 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 बहुत देर से कड़ी हो क्या सभी आई हूं हम भी अभी देख रहे हैं ऊपर सब बिल्कुल नहीं देखा ठीक है ना क्या अरे कुछ नहीं आप अन्दर आलाओ आप पैर हटाओगे तो ही में अन्दर आउंगी ना हाई आई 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 सोनु क्या कर रहे हो अच्छा कर मुझ से मिले घर क्यों नहीं आए बहुत काम था क्या तो कम से कम मुझे एक फोन तो कर सकते थे ना आए इम सॉरी सोनु तुम्हारा रूम बहुत अच्छा है इन दीवारों पर कोई पेंटिंग होती तो और भी अच्छा लगता है ना पहली बार तुम्हारे घर आई हूं मैं कम से कम कप कॉफी तो पिला दो बहुत है बहुत कश्चा कोफी तो पिला दो पैकर बहुत sih okay अरे वो नमाक है यार यहां है शक्कर है सोनू यह चमच मुझे दे अम्मा पापा कहके चिलाएगा मुझे है लेकिन तुने अपना करेक्टर मेरे सामने इतना स्ट्रॉंग करके रखा है अब तेरा लब सक्सेस हो जाएगा डेफनेटली यार स्ट्रेता मुझे कहीं देखना लेसले टेंशने में काफी बना रहा हूं और कुई बात नहीं है हाँ? आवे? यहाँ हाँ एसा क्यूं किया? हाँ हाँ तु ब्यूटिफुल तु नैचुरल इस राजस्थानी लड़की की पेंटिंग बहुत अच्छी है सोनू यह पेंटिंग तुम ने मुझे पहली क्यों नहीं देखाई? इसी मैं अपने फ्रेंस को दिखाऊँगी ठीक है क्या बात है काम करते हुए सो रहे हो पोछ बी नहीं भाई इंडिया श्री लंका का वर्ल्ड कप का मैश चल रहा है अब ही तक सचीन तेंदू का चोके लगा रहा हो गाँ उस मैच को देखने ही पा रहा हूं यही दर्दा मेरे चेरे पे आप मैच ही देखना है ना श्वेता के जाने दो बॉस वो बड़े बड़े पैसो वालों का एरिया है बॉस इस गेटब में गए ना तो बहुत गंदे लगेंगे एक काम करते है अपने बबलु नाई के पास चलते है अच्छी तरह दाड़ी कठबा के आते है तुम यहीं पर रुपना सब्सक्राइख भेटे लेकिन टकला मत करता है क्या घंदगी है बहुत बड़ु अग्रहाग है अटिकाय क्या इतने गंदी बास कियों है कप्ड़े दोयान क्या हुआ इसको जल से अटगे अटा है और सॉरी सार नेरी रेंच के कबड़े लेक्यान है सफाई में शुद्धता और खुश्बू हंडड़ परसंट क्या रहे पानी में दोकर लाए गया नाग फड़ जा रही है निकाल सार का हुआ का हुआ बढ़िये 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 कजरे नाया लेकर आया हूं सर अधी दूर के पैचान मत बता मेर को बगैर तेखे बगैर सुगे बता सकता हूं कि कौन सा कपड़ा है गंदे पानी से धोके लाता क्या अधा कसम से आप ही पहले ग्रहाख है दूसरा लेकिया मैं ग्रेट पेंटर हूं क्यार कजरा रे तुम मैं मुझ्टा टॉक्टा टॉक्टा मेर कूट कपडा मतलब ऐसा ही कपडा होना चाहिए ना यह पहले क्यू यह किन घ्या तुने फातो समझा था मेरको जो मैंने तरको तानी केकरा सून के देखी साहे तून कर देखो मैं इसको क्या है श्वेता है नहीं है बाहर गई है गाड़ी तो यहीं पर तू विलर छोड़कर फोर विलर में गई है विक्की कौन है अरे श्वेता अंदर है श्वेता अपना सोनु आया है उसे अंदर बुलाओ ना जाओ हालो आइम सचिन तेंदूर का आई सोनु का दोस्तों आइम ग्रेट पेंटर ग्रेट क्रिकेटर अल्सो यह क्या है आपके बाल अगे से सपेत कुवे ने हागा अरे फिर सचोगा मार दिया हाहा हाहा है संभाल के श्वेता को बुरा लगेगा तुम गुंगे पन का नाटक करो चुपरो मैं बात करूँगा बात करूँगा तुछे यहां लाकर गल्थी की मारा फिर से चोगा हाहा फिर से चोगा अंकल जल्दी आये ना सचिन धोरा आये देखो ना मार दिया सीज वाओ स्वाओ प्रॉप सुनु प्रॉप प्रॉप स्माशे थूप प्रॉप स्वार प्रॉप स्वार स्वार श्चिन आउट इंडिया बात वार प्रॉप अरे टेक इज़ी प्रोग्राम ये प्रोग्राम बहुत अच्छा आता है बता है कॉलम्बस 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 प्रॉप स्टुपइट स्वाइज कॉलम्बस मतलब इस प्रोग्राम में तुम मुझे पहले क्यों नहीं बताया और मिलेका यार यार मैं चलता हूँ वन मिनिट मैं अभी आंटी को बला कर लागी हूँ और भाई दो करें अब इतनी वली टीवी बंद कैसे करें देखरें कैसे करें मैं जिगाने लाए लाए आउटी पर आ रहा है आईये लिए नचल दिस आईये अब क्या करूं इस पेपर से बन कर देशा अपर यह बहुत बहुत है एक एक काम करते हैं तीवी तोड़ देते हैं तो फोड़ते रहो इसको पंड़ते हैं पकर ना उठाओ अरे क्यों भाई सोनु तेरा प्रोगाम टीव अरे बात करो भाई सिरेट मिले जा नहीं तुम सही पूछ नहीं है पैसा जी पेसा नहीं है सोनु तुम तो भेर नहीं सकते प्रोग्राम पताएंगा थोड़ी देर में आप सबको मालूम पढ़ेगा तुमने चेक शट पानिये जीन्स पानिये तो विक कि बाद में पढ़े ना देखो न तीवी पर सोनु आ रहा है आव ना जली देखो तुम तो अब थोड़े दिर में तुम एक्टम जीरो बनने वाले हो हाँ मार एका मार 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 सुना है नहीं नहीं है क्या बहरा है क्या गूंडा है क्या तू शी लाइट को भी जाना था वोसे टीवी में देखकर बहत मज़ा आ रहा था ना सब्सक्राइब दिल्ली पहुंचते ही फोन नमबर एडर्स दे दूँगा एडर्स वहां क्या यहीं देदो इस शहर की लड़कियों को देख देकर हम लोग बोर हो चुके हैं हम लोग भी चार दिन के लिए दिल्ली आएंगे और दिल्ली की लड़कियों का दिल अए एरोप्लेन नहीं कहते हैं फ्लाइड सब ठीक है यार सोनो इधरा तुमसे परसनल बात करनी है अए देखो सोनो प्रैक्टिकली जो मुझे सही लगता है मैं वही करता हूं वही मुझे पसंद है इसलिए प्यार वार सब कोच मुझसे दूरी रहते हैं प्रैक्टिकल सोचते हो लेकिन इसकी बातों में भी कुछ सच्चा है वरना अगर इसके दिल में प्यार नहीं होता तो एक पड़ी लिखी लड़की भाग कर आके इसके गले क्यों लगती? You are a fool. विदेशों में गले लगाना किस करना एक आम बात है. श्वेता अमेरिका में पैदा हुई और पली बढ़ी है. ये जाने बिना फालतों की बात मत करो. सोनु को भड़काने वाले तुम भी हो. सुनो सुनो, तुम इस लड़की से प्यार करते हो? हाँ. और वो? पता ने. ठीक है ते तुम अभी चलो. मेरे साथ दिल ली चलो. एक बड़ी याड एजेंसी में तुझे अच्छी जॉब दिलवाऊंगा. स्टार्टिंग सेलरी कितने पता है? दस हजार. बोर्ड लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. एसी ओफिस में बैटकर काम करोगे. मेरे बात मान लो. ठीक है. पर तीन महीने बाद चलोंगा. तीन महीने? लेकिन क्यो? वो. श्वेता तीन महीने बाद अमेर का वापस चली जाएगी. उसके बाद चलूँगा न. क्या है यार? वो लड़की दुझे प्यार करती है तुझे नहीं पता. पर तुम तीन महीने बाद जब वो अमेरिका जेगी तब चलोगे. क्यों तु अपनी जिन्दगी बरवाद करे में लगा है यार? नहीं. श्वेता से मुझे जो खुशी मिल रही है वो सिर्फ तीन महीने की है. और मैं ये खुशी खोना नहीं चाहता. मुझे नीन में भी सपने देखना पसंद नहीं है. लेकिन तुमों की जिन्दगी को ही सपना समझ रहे हैं. मैं कुछ भी कहूँ, तेरी समझ में नहीं आएगा. चलता हूँ मैं अब. रियाज, एक मिनिट. तुम्हारे जाने की बाद मैं तुम्हारे रूम में रह सकता हूँ? इस खिड़की के लिए न? हाँ. रियाज, फ्लाइट का टाइम हो गया है, चल. सोनो, इस डिजाइन को देखके वोर्डिंग पर पेंट कर दो. क्लाइंट बहुत जल्दी में, केरलेस मत होना. सर, बुराना माने तो एक छुटा सा आइडिया दू. क्या है, बोलो? वोर्डिंग बहुत अच्छी जगह पर है. बैग्राउंड स्काई ब्लू है. डिजाइन ब्लू कलर में है. डिजाइन वहां अच्छा नहीं लगेगा, सर. कलर्स के बारे में तुम मुझे बताओगे. मुझे सिखाओगे तुम, असल में. तुम्हें कम्प्यूटर डिजाइन के बारे में क्या पता है? है? क्या है? ऐसे क्या देख रहो? बताओ, तुम्हें कम्प्यूटर डिजाइन के बारे में क्या पता है? सर, कम्प्यूटर से होने वाली डिजाइन का तो पता नहीं. लेकिन हाँ से होने वाली ड्राइंग के कलर के बारे मैं अच्छी तरह जानता हूँ अच्छा तो तुम मुझे समझा रहे हो हाँ आओ भाई आकर यहाँ पे बैट जा तुम डिजाइन करके दिखाओ मेरे को पागलों की तरह क्या देख रहो तुम से कुछ भी नहीं होगा तुम्हें मेरे हिसाब से काम करना होगा मेरे बातों सुनिये सर डॉंट टॉक अटेंडर जो शाहाब इसको बाहर भेजो अरे चलिये न जा बाहर चलिये न चलिये आईए डबो से कलर करने वाला कलर के बारे मेरे को समझा रहा है यह बड़ा पेंटर है बोल के बड़ी शान दिखा रहा है अपनी कर तुम इतने उदास क्यों हो एनी प्रॉबलम ओके अब हम एक इंपोर्टन प्लेस पर जा रहे हैं कम कम ओन सुनु आव सुनु आव सुनु क्यों सोनु तुमारी पेंटिंग्स यहां कैसे आ गई यह सोच कर हैरान हो रहे हो ना यह सब कुछ श्वेता ने अरेंज किया है अपने इंडिया के बड़े मशूर चित्रकार मिस्टर फर्नांडिस यहां आये हैं आज उसुनु की की हुई पेंटिंग के बारे में बात करेंगें प्लीज कम सर्व नमस्कार मेरे दोस्त की वज़े से कुमारी श्वेता ने मुझे इस चित्र पदर्श्णी में खास महमान बनकर आने का रिक्वेस्ट किया था इतनी ख्यूपसूरत पेंटिंग्स बनाने वाले मिस्टर सोनु बात नहीं कर सकते फिर भी ये दुनिया जब तक रहेगी उनकी कला की बात करती रहेगी अगर श्वेता ने मुझे यहां बुलाया नहीं होता तो सोनु नाम के एक बड़े चित्रकार से रूबरू नहीं हो पाता तथा उनकी पेंटिंग्स को देखने का सवभागी भी खो देता मिस्टर सोनु, प्लीज कम कर दो भी खो खो दो辉क thouTony पेंटर सोनु को बधाई हो अरे अपने सोनु का पेपर में फोटो आया है उसके ओल इंडिया हार्टिस्ट बनने के खुशी में आज पार्टी होगी ये न्यूज सुभा टीवी पर आई थी ना इस खुशी को कैसे सेलब्रेट करना है आज मैं सिर्यसली सोच रहा हूं अरे त देशी बैर में चलते हैं वहां भी गांधी जैन्ती है शिट गांधी जैन्ती की खबर देशी लोगों को भी पता है ठीक है खुद की वाइन शॉप पर चलते हैं चल खुद की वाइन शॉप वो कहा है बेटा ये रहा हमारा वाइन शॉप इंजॉय करो हर आदमी के जिन्द पर ब्लैक लेबल लिख दिया वो भी ठीक है सोनू उसे एक रायल चैलेंज समझ कर आज के दिन टीवी में और पेपर में चपकर वो एक रेज लेबल बनकर साबित कर दिया सोनू आज मेरी नजरों में एक नेपोलियन बनकर खड़ा है सोनू आज से तेरी जिंदिगी में ब्लैक नाइट नहीं रहेगा क्यूंकि तुम एक किंग फिशर की तरह हो क्यूं यार खुशी में उड़ने वाला गॉल्डे निगल पंक टूटे हुए पक्षी की तरह चुपचाप खड़ा है सोनू अरे पूरा शहर तेरे गुन गया रहा है और तू इतना उदास क्यूं खड़ा है बच्पन से मैं एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट बरना चाहता था नौकरी करने के लिए शहर आया तो मुझ पर महरबानी करके नौकरी तो दी लेकिन मेरी प्रतिभा को पहचान कर किसी ने नौकरी नहीं दी मैं एक आम इंसान हूँ ये सोचकर दुखी नहीं हो रहा हूँ लेकिन मेरी बनाई हुई तस्वीरें देखकर कोई बड़ा इंसान किसी दिन मेरी तारीव करेगा इसका मुझे नजाने कब से इंतजार था आज श्वेता के जरीए मेरे सबस अपने सबलक्ष पूरे हो गए मैं श्वेता से बातें कर सकता हूँ लेकिन इस सच को चुपा कर रखा मैंने अपने प्यार को भी चुपाया आज तक मुझे बहुत बड़ी गलती हुई लेकिन उसकी इस मदद के लिए ठैंक्स कहने के लिए एक शब्द है और वो एक शब्द भी मैं उसे नहीं कह सकता इसलिए मेरा दिल बहुत तड़ाप रहा है इसलिए अब मैं श्वेता से कुछ नहीं चुपाऊँगा अभी जाकर उसे सच बता दूँगा श्वेता इन लोगों को इस भीडबार को देखते वे चल रहा हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है अरे पता है न मेरा पहला डांस प्रोग्राम है इंविटेशन कार्ड और बहुत से लोगों को देना है जल्दी चलो विक्किय श्वेता गलिया मुझे कितनी पसंद पता है यह भीडबार गली देखकर भी नहीं चलते एक दूसरे को धग कमारते रहते हैं शिह मुझसे तो यहां एक पल भी रुका नहीं जाता नो श्वेता इस गली में आने के बाद यह सारी दुनिया एक परिवार की तरह लग रही है यहां बहुत से लोगों को देख सकते हैं सच में श्वेता अपने बच्चों के लिए दूर लेने आया हुआ बाप पतनी के लिए गिफ्ट खरीदने आया हुआ पती दुलहन के लिए कपड़े खरीदने आया हुए रिष्टेदारों की टोली इन सब को देखकर एक परिवार की तरह लगता है ना तो इस जगह ने तुम्हें अपने परिवार की याद दिला दी हाँ श्वेता मुझे पता नहीं यह शादियां फैमिली रिलेशन्स इंडियान सिस्टम को देखकर मन में थोड़ी थोड़ी खुशी होने लगी है फिर तुम जल्दी से शादी कर लो उसके लिए तुम्हारी मन्जूरी चाहिए ना यह क्या श्वेता यह तुम क्या कर रही हो सोच समझ कर फैसा लिया है ना तुम्हें हाँ अंटी मैं सोनू से प्यार करती हूँ देखो बेटी श्वेता हम ट्रेन में अकेले सफर करने के समय परोसी से बात करना चाहते हैं छोटे से सफर में हमें बात करने वाले किसी आदमी की जरूरत होती है जिन्दगी भर तुम उस बेजुआन आदमी के साथ कैसे गुजारा करोगी अंकल प्यार का मतलब सिर्फ एक दूसरे से बात करना ही नहीं एक दूसरे को समझना भी है उसके लिए बातों की जरूरत नहीं है श्वेता तुम मेरे विकी को पसंद नहीं करती हो ये मैं जानती हूँ लेकिन बेटी तुम सोनू से प्यार करती हो ये बात भी गलत है तुम उस पर दया करती हो सोनू पर अगर दया करती तो उसकी मदद करने के बाद कहीं गुम हो जाती आंटी लेकिन मुझे पता नहीं क्यों मुझे सोनू से इतना ज्यादा लगा हो गया है एक बार कॉलेज की पढ़ाई को लेकर उसने मुझसे एक छोटा सा जूट बोला था लेकिन कुछी दुनों में उसने सच बता दिया उसी सच्चे दिल से मैंने उससे प्यार किया है अमेरिका जाने के दिन पास आ रहे हैं तो मैं जिसे प्यार करती हूं से छोड़कर जाना पड़ेगा ये सोचकर मेरे दिल को बहुत दर्ध हो रहा है विक्की प्यार होता नहीं अपने आप हो जाता है आइं सॉरी तुम मुझे समझने की कोशिश करो अब नहीं श्वेता सॉरी तो मुझे कहना है तो मैं जूट पसंद नहीं जानता हूं मुझे अच्छी तरह पता है फिर भी मैंने जूट कहा अच्छा इंसान बनने का नाटा किया किसलिए पता है अगर तुम मुझे से प्यार करोगी तो शायद मैं अमेरिका में सेटल हो सकूँगा लेकिन सोनू ऐसा नहीं है उसके प्यार में सच्चा ही है तुमारे बर्दे के दिन सोनू की लिखी वी कविता का मतलब आज मुझे पता चला मैंने तुम्हें सच्छी दिल से प्यार किया होता तो शायद तुम भी मुझे प्यार करती है लेकिन मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया श्वेता अमेरिका से सिर्फ अमेरिका से देखो विक्की प्यार करो तो एक दूसरे पर विश्वास भी करो सोनू पर मुझे पूरा विश्वास है वो मुझे धोका नहीं दे सकता कि ओल दबेस्ट श्वेता श्वेता तुमने अपने दिल की बात सोनु को बताई क्या कि नहीं विक्की पूनम की रात सोनु को बहुत ज्यादा पसंद है उसी दिन मैं अपने प्यार का सोनु से जहार करूंगी कि यह लीच आंटी मेरे डांस प्रोग्राम का इंविटेशन सिर्फ लक्षमी को भीजने से कुछ नहीं होगा आपको भी साथ में आना पड़ेगा अँ मम्मी किर्थी को बोलो नजरा टीवी का साउंड कम तर दे कमों श्वेता श्वेता एक एडवाइस दे रही हूँ गलत मत समझना कम से कम तुम्हें आज के दीन तो भी इस डांस प्रोग्राम के लिए अपने डांस टीचर का आशिरवाद लेना चाहिए अपने गुरू मेरी बातों में सच्चाई है तो जब मुझे खुद फील होगा तब सोचूंगी अभी ये बाते मत कर ओके अरे हां यार उस दिन तुम्हें सोनु पर दिखाया वो प्यार था या अदया थी समझ में नहीं आया वो क्या था अब तो डिसाइड कर लिया ना श्वेता शॉनु से शादी करने वाली हूं यह बात बोल दी मैंने तू शरम हाती भी कपी नंई शर्माने वाली लडकी शर्मा रही है हाह पेता आंती श्वेता आंती कल जो गुंगी अंकिल को घल देकर आए थी ना वो आंकिल आज टीवी पे आ रहे है चलो ना अंटी चलो चलो लगता है टेकटीज प्रोग्राम परसे रेलीकस्ट कर रहे हैं इस बाल तुमा पूरा प्रोग्राम देखू ही तो क्या रे मैं गुंगा हूं क्या कॉंसी भाशा में बात करेंगा सुन बोल गुद्राती बंगाली कॉंसी भाशा में बात करेंगा बोल बोल कॉंसी भाशा में बात करेंगा बोल कॉंसी भाशा में बात करेंगा बोल पहले बता देतो तो यह लफडा ही नहीं होता मैं बोल सकता ह अच्छी तरह बोल सकता हो बोलो तो गाना भी कर लूगा एए श्वेता हाई स्वेता सोनु कहां है सोनु बोल सकता है क्या नहीं वो तो गुंगा है वो कैसे बोल सकता है मुझे सब कुछ पता है उससे बात करते हुए मैंने अभी टीवी पर देखा है मेरी बात सुनो इस बात को तुमसे इसलिए छुपाया कि stop it अधा उसने तुमसे सच क्यूच छुपाया था यही तुम्हें बताने के लिए तुम्हारे घर पर गया है वहां जाने के बाद अभी तक वापस नहीं आया अधस्य सब जगfoldा कहां गया पता नहीं इसे लिए हम ल सोनु जरूर समुर्दुराले मंदिर के पास ही मिलेगा सोनु तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया इतना बड़ा विश्वासगात क्यों किया बताओ हां मुझे तुम्हारी सक्चाई का पता नहीं चले का अयसा लगज तुमें तुम और वह भीकारी एक जैसे निकले nau उ ऐसा सुलूक किया था वही तुम्हारे साथ करोंगी ऐसा तुम्हें सोचा कैसे दया और प्यार में फर्क पता नहीं चलता क्या मैंने उस भीकारी पर कि मेरी नजर में प्यार बहुत ही पवित्र चीज़ है अगर तुम मुझे पहले ही सारी सच्चाई बता देते तो भी मेरा प्यार कम नहीं होता विकॉज आई लव यू सोनू ये बात एक दम सही है कि मुझे जूट बिलकुल पसंद नहीं तो प्लीज अब तुम मुझे से जूट मत बोलना देखो सोनू पास्ट इस पास्ट जब तुम मेरे साथ रहते हो तो मैं कितनी खुश रहती हूं पता है अगर तुम मुझे सारी सच्चाई पहले ही बता देते त तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता सोनू जाने दो सोनू जो हुआ उसे भूल जाते हैं बोलो सोनू मुझे से बात करो सोनू तुम्हारे मुझे से आई लव यू सुनना चाहती हूं मैं सोनू मुझे से बात करो प्लीज अरे देखना सोनू श्वेता कह रही न यार तु बात करना यार। कुझे обेखना है तू बोल सकता है उसे पता चल गया है तू बोलना यार। श्वेता कह रही है ना तू बात कर यार। एक्सक्यूज मी। डॉक्टर। एक मिनिट फ्लिस दॉक्टर प्लिस، में आपके हाथ जोड़ता हूँ और प्लिस दॉक्टर मैं आपके पहर पढ़ता हूँ नॉन्सेंस जमांस त्रैकर भूसेश जया इनुटिर छूम्ज़र हो थे गुल्प जयो जिळ में डूंगा अजपा तर अ शट अप Gir किया समझ लखाय तुमने है यहां आने वालो की बिमारी ठिक करता हूँ मैं उनलों को बिमार नहीं करता इं मैं भी बीमार हूँ ी Cameron बोलना ही मेरी बीमारी है प्लीए Docter आप के आगे बेद हादे हैं भीक मांगता हूँ एई सोनू लेस काम तुमसे बात करनी है सोनू आइव गॉट अन आइडिया कुछ दिनों के लिए तुम मेरे पास ऐसे रहने जैसे ट्रिट्मेंट के लिए हो मैं भी शो करूँगा कि ट्रिट्मेंट किया है और कुछ ने कुछ करके भेज दूगा तुम्हे कुछ दिन गुजरने के बाद शोयता को तुम बता देना कि मेरे ट्रिट्मेंट की वज़ा से अब तुम बोलने लगे हो इस तरह तुम्हें न तो आवाज खोने की जरूद होगी और नहीं अपने प्यार को खोने की क्या कहते हो डॉक्टर बहुत सी लड़किया मुझे गाउवाला समझ कर अनपर समझ कर मुझे अक्सर चड़ाया करती थी डॉक्टर केवल श्वेता ने मुझे इंसान समझा और मेरे साथ जिंदे की जीने का सपना देख रही एसी लड़की से मैं जूट नहीं बोल सकता डॉक्टर फूल अगर किसी दिन उसे सच का पता चल गया और वो तुम्हें छोड़कर चले जाएगी तब क्या करोगे हां जल्द बाजी में आकर अपने प्यार के लिए आवास को मत खो प्लीज डॉक्टर श्वेता मेरी हो जाए स्वार्थे के लिए ऐसा नहीं कर रहा हूँ उसने मुझ पर बहुत विश्वास किया है मैंने उसके साथ विश्वास घात किया इसलिए मैं अपने पापों का प्रैश्चित कर रहा हूँ डॉक्टर प्रैश्चित कर रहा हूँ उसका निस्वास प्रेम क्या वो इतने अच्छी है सोनू मैं एक डॉक्टर नहीं दोस्त की हैसियत से कह रहा हूँ एक डॉक्टर खोई होई आखे वापस दे सकता है रुके होई दिल को भी एक पर धड़का सकता है किट्नी खराब हो तो बदल सकता है और तो और खराब दिमाग को भी काम करने लाग बना सकता है लेकिन दुनिया की सबसे प्यारी चीज जुबान है वो इंसान को भगवान का दियावा वर्दान है एक बार वो गई तो किसी डॉक्टर के बसने भी नहीं कि वो उसे वापस ला सके क्योंकि साइन्स आज तक कितना डेवलप नहीं हो पाया है तो अब बता सुनूं तुम्हें जुबान चाहिए या प्यार चाहिए डॉक्टर तुम्हें इसी वक्त जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्यू सेकंड्स मेरे लिए फ्यू सेकंड्स सोचो तू प्लीज प्लीज मुझे प्यार चाहिए जुबान नहीं चाहिए डॉक्टर मैं आपरेशन करूँगा डॉक्टर दुनिया में प्यार की खातिर बहुत से लोग फासी चड़ चुके हैं जहर पी चुके हैं ट्रेन के नीचे जान दे चुके हैं फासी चड़ने वालों का दर्द पंद्र मिनट जहर पीने वालों का दर्द साठ मिनट प्यार की खातिर जान देने वालों का दर्द थोड़ी देर का लेकिन प्यार के लिए जिन्दगी भर का दर्द रहने वाले तुम्हारे जैसे प्रेमी को सामने देख रहा हूं मैं अगली पूर्णिमा के दिन तुम्हारी प्रेमी का तुम्हारे प्यार की खातिर तुम्हारे पास जरूर आएगी अगर उसका प्यार सच्चा हुआ तो I will do the operation, doctor Sir, 8.30 बजे आपका आपरेशन है उसके पहले कुछ खाना मत कि अपरेशन के सब कुछ रेडी है सार डॉक्तर सामने आपको चेंज करने करी का है sister मुझे अब ही चलना होगा जी हां क्यों पांच मिनिट बाद नहीं चल साथा क्या maa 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 सन्नी छोटो रियाज श्वेटा श्वेटा आइलावी शेता आइलाव यू आईलावी सेता इलावी शेता इनके अप्रेशन की तैयारी करते हुए किसे श्वेता नाम की लड़की का फोण आया ऑप्रेशन कैंसल करने के लिए उनका ओर्डर लेटर कहा है अब जरा मुझे हेल्प करेंगी क्या डॉक्टर मुझे धोका दे दिया ना डॉक्टर मुझे धोका दे दिया ना सोनू मैंने जो भी किया तुम्हारे भले के लिए किया है मैं डॉक्टर शरीर काटकर उसके पास देखते हैं आप दिल में छुपे प्यार को कैसे देख सकते हैं आप जैसे लोगों को प्यार एक मजाक लगता है इसलिए मेरे प्यार को आप समझ नहीं पा रहे हैं मैं मैं अपने फर्स के साथ धोका नहीं कर सकते मैं अपने प्यार को धोका नहीं दे वो, ते लूणुन्य जाय उन्या घचाल वो अ लुणे उली वो सावा सी को मैं एपया उली यह'ा। को त रहाल उन्हें अकेला छोड़ दो, प्यार पवित्र होता है, वो एक बुरे से बुरे इंसान को भी अच्छा बना देता है, टाइम पास के लिए मजा के लिए प्यार कर रही है इस दुनिया में, प्यार के सचाई क्या है देख लो, सोनु ने साबित कर दिया है कि प्यार दुनिया की सबसे पवित्र चीज है, हम सब लोग अपने अपने सौर्थ के लिए जीते हैं, उसने जो कहा वो में एक डॉक्टर होकर भी पूरा नहीं कर सका, एक आम आदमी होते वे उसने वो कर दिखाया, उसकी जुबान कभी बोल नही पाईगी, पर दिल की आवाज सारी दुनिया सुनेगी,